हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Comic World 2.0 पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अनिल मोहन का नॉवेल गुड्डी का तीसरा भाग। नगीना और मनसुख दौड़ते हुए देवराज चौहान के पास पहुँचे, जो कि काफ़ी दूर गिरा था। देवराज चौहान के माथे से खून निकल रहा था, चेहरे पर मिट्टी लिपटी हुई थी, कपड़ों पर मिट्टी पड़ी थी, वो बेहोश था, उकड़ू सा पड़ा हुआ था। नगीना ने जल्दी से उसे सीधा करते हुए कहा, चौहान, वो गुड्डी थी। पाठकों को एक बार फिर याद दिला दें कि उन्हें दो तरफ़ मौजूद नगीना से बार बार मुलाकात करनी पड़ेगी। एक नगीना ये है और दूसरी तरफ़ बाके और सोहनलाल के साथ। इसका कुछ रहस्य तो पाठक जानते ही हैं, शेष रहस्य आगे कहानी में ही पाठकों के सामने प्रकट हो जाएगा। इसके माथे से खून बह रहा है। चौहान, गुड्डी ने पुनः देवराज चौहान को पुकारा। मनसुख ने जेब से रुमाल निकाला और उसके माथे का खून साफ किया। नीचे घाव था। मनसुख ने घाव पर रुमाल बाँध दिया ताकि खून ना बह सके। तगड़ा बेहोश लगता है। यहाँ पानी मिलेगा? गुड्डी ने मनसुख से पूछा। पानी? मनसुख ने गहरी सांस ली। शुक्र करो कि सांस लेने के लिए हवा है, जाने कैसी जगह है ये। नगीना देवराज चौहान के हथेलियों को मसलने लगी। मेरे ख्याल से सिर में चोट लगने की वजह से बेहोश हुआ है, मनसुख ने कहा। हे भगवान, उसने कितनी ऊपर उछाल दिया था देवराज चौहान को। मैं तो समझा था ये गया, लेकिन बच, चुप रहो, गुड्डी थी के स्वर में बोली। क्या गलत कह दिया मैंने? अच्छा बोलो, बुरी बात होठों पर मत लाओ। मनसुख ने नगीना को देखा, फिर लंबी सांस लेकर मुँह घुमा लिया। गुड्डी देवराज चौहान को होश में लाने के प्रयत्न में लगी रही, परंतु देवराज चौहान को होश आता ना दिखा। तभी जगमोहन पास आ पहुँचा। वो गंभीर नजर आ रहा था। गुड्डी ने उसे देखा। तो जीत लिया उसे तुमने? गुड्डी बोली। वो कैसे मरेगा ये रहस्य तो तुमने ही बताया था, जगमोहन ने सामान्य लहजे में कहा। मेहनत तो तुमने ही की, इसे क्या हुआ? जगमोहन एकाएक व्याकुल दिखा। बेहोश है, माथे पर चोट लगी है, गुड्डी ने परेशानी से कहा। यहाँ कहीं पानी मिलेगा? यहाँ पानी का मिल पाना संभव नहीं, जगमोहन ने इनकार में सिर हिलाते हुए कहा। मनसुख ने जगमोहन को देखकर कहा, तुम्हें पहला बार ही उसकी आंख पर कर करना चाहिए था। मनसुख की बात पर ध्यान न देकर जगमोहन पास ही बैठ गया और देवराज चौहान को होश में लाने का प्रयत्न करने लगा। देवराज चौहान स्पष्ट तौर पर गहरी बेहोशी में डूबा लग रहा था। तभी नगीना उठते हुए बोली, मैं कहीं पानी तलाश करती हूँ। जगमोहन ने नगीना को देखा, कुछ पल देखता रहा, फिर कह उठा, यहाँ पानी नहीं मिलेगा, अभी तक हमें कहीं भी पानी नहीं दिखाई दिया। उस तरफ हम नहीं गए, शायद वहाँ हो। नगीना ने चमकती आंखों से जगमोहन को देखा, उधर देखकर आती हूँ। पानी नहीं मिलेगा, जगमोहन ने अपने शब्दों पर जोर देकर कहा। देखने में क्या हर्ज है, तुम इस जंगल में खो सकती हो।
तुम इस जंगल में खो सकती हो। जगमोहन का लहजा तीखा हो गया। गुड्डी कुछ पल जगमोहन को देखती रही, फिर कह उठी, फ़िक्र मत करो जगमोहन, मैं खाऊँगी नहीं, खोऊँगी नहीं। कहने के साथ ही गुड्डी आगे बढ़ गई। पीछे से जगमोहन कह उठा, ज़्यादा दूर मत जाना। गुड्डी उर्फ़ नगीना आगे बढ़ती हुई जंगल में निगाहों से ओझल होने लगी। मनसुख ने जगमोहन को देखा और बोला, एक बात बता यार, खजाने के बारे में मत पूछना। जगमोहन का पूरा ध्यान देवराज चौहान पर था। ये तेरी भाभी, नगीना भाभी को कैसे पता कि मसेरा की बाईं आँख में उसकी जान छिपी है? मनसुख के सवाल ने जगमोहन के मस्तिष्क में उठे तूफ़ान को हवा दे दी। वो भी तो यही सोच रहा था। जगमोहन ने मनसुख को देखा। तेरे को यह सवाल भाभी से पूछना चाहिए था। मैं औरतों के मुँह ज़्यादा नहीं लगता, इसलिए पहले से ही सोच रखा था कि तेरे से पूछूँगा। जगमोहन ने उसकी बात को टालते हुए बेहोश देवराज चौहान को देखा। ये बातें फिर करेंगे, अभी तो इसे होश में लाने की सोच, कहीं चोट गहरी ना लगी हो। गुड्डी उर्फ़ नगीना सौ कदम आगे पहुंचकर ठिठकी, पलट कर पीछे देखा, यहाँ से वे लोग नज़र न आ रहे थे। बीच में पेड़ों के ढेर सारे तने आ चुके थे। कुछ पेड़ों के झुके होने की वजह से वो इस वक्त बिल्कुल ओट में थी। गुड्डी ने आँखें बंद की और दोनों हाथ आगे फैलाकर होठे ही होठों में कुछ बुदबुदा उठी। अगले ही पल उसके कानों में चंचलता से भरी खनकती आवाज़ पड़ी। क्या हुआ तुझे? क्यों याद किया? गुड्डी ने दोनों बाहें नीचे करते हुए आँखें खोली और मुस्कुरा पड़ी। सामने उसकी सबसे प्रिय सखी मौजूद थी। उसकी अपनी दुनिया में साथ वाला ठिकाना इसी का था। यही उसके करीब थी। क्या कर रही थी? आराम करने लगी थी। सोचा था पूरे सात दिन आराम करूँगी। काम बहुत कर लिया, लेकिन तूने बुला लिया। ज़्यादा काम नहीं है, मेरा काम निपटा कर आराम कर ले। काम बोल, देवा बेहोश है, उसे होश में लाने के लिए पानी की आवश्यकता है और पानी यहाँ कहीं भी नहीं। तो इसमें मुझे बुलाने की क्या ज़रूरत थी? पानी का इंतज़ाम तो तू भी कर सकती। साथ में जगमोहन और मनसुख भी हैं। क्या वो हैरान ना होंगे कि मैं मैं पानी कहाँ से ले आई? गुड्डी बोली, बेशक होंगे कि नगीना में कोई रहस्य आ गया। तो ये बात है, समझ गई। मैं वापस जा रही हूँ, तू पानी लेकर वहाँ पहुँच। नज़र आती वो खूबसूरत युवती एकाएक हवा में विलीन हो गई। गुड्डी पलटी और वापस चल पड़ी। शीघ्र ही वो वापस पहुँच गई। देवराज चौहान वैसे ही बेहोश पड़ा था। जगमोहन और मनसुख उसके पास मौजूद थे। होश नहीं आया ऐसे? पास पहुँचते हुए गुड्डी ने पूछा। नहीं। जगमोहन ने नज़रें उठाकर नगीना को देखा। पानी नहीं मिला? मुझे पहले ही पता था कि नहीं मिलेगा, फिर भी आसपास नज़र मारने चली गई। गुड्डी ने कहा और पास ही बैठ गई। अब तो इन्हें खुद ही होश आएगा। जगमोहन की निगाह देवराज चौहान पर गई। पुनः होश में लाने का प्रयत्न किया, लेकिन कोई फ़ायदा होता ना दिखा। चंद पल ही बीते होंगे कि छम छम की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। ये ये क्या? मनसुख ने हड़बड़ा कर आसपास देखा। जगमोहन की नज़रें भी उठी। गुड्डी के चेहरे पर कोई भाव ना आया। वो इधर उधर देखती बोली, ये तो पायल की आवाज़ है। कोई आ रहा है। जगमोहन ने अजीब से स्वर में कहा, इस जंगल में कोई युवती? तभी कुछ दूरी पर पेड़ों के बीच में से आती एक युवती दिखी। उसने मटकी सिर पर रखी हुई थी, घाघरा चोली, गहले, गहरे नीले रंग का पहन रखा था। उसके चलने से पायल की छमछम गूंज रही थी।
ये कौन है? मनसुख हैरानी से बोला। जंगल में अकेली युवती? सूर्य छिप चुका था। शाम जवान हो चुकी थी। सुरमई अंधेरा बिखरने वाला था। कुछ ही देर में रात हो जानी थी। देखते ही देखते वो युवती पास आ गई। जगमोहन हैरानी भरी नज़रों से युवती को देख रहा था। क्यों रे? वो जगमोहन को देख कर क्या उठी? यूँ आँख क्यों रे? वो जगमोहन को देख कर क्या उठी? यूँ आँखें फाड़ फाड़ कर मुझे क्या देखता है? जो तेरे पास बैठी है देखना है तो उसे देख। मुझे अच्छा नहीं लगता कोई मुझे इस तरह देखे। जगमोहन ने गहरी सांस लेकर खुद को सामान्य करने की चेष्टा की। ये इसकी भाभी है, मनसुख बोला। इसे कैसे आँखें फाड़ कर देख सकता है? तभी नगीना क्या उठी। मटकी में क्या है? पानी है। क्यों? उस युवती ने मुँह बनाया। हमें पानी की सख्त ज़रूरत है। ये बेहोश है, इसे पिलाना है। उस पर छींटे मारने हैं कि होश आ जाए। बहुत दूर से ला रही उस युवती ने कहना चाहा। तुम्हारा बहुत भला होगा अगर मटकी का पानी हमें दे दो। नगीना बोली, मैं ला दूँगी तुम्हें पानी। पहले इसे कहो कि मुझे यूँ ना देखे। जगमोहन ने फ़ौरन दूसरी तरफ़ मुँह फेर लिया। अब ठीक है, इधर मुँह नहीं करना। कहते हुए उसने मटकी सिर से उतारी और नगीना के पास रख दी। ले बहन, शुक्रिया, मैं ला दूँगी तुम्हें पानी। नगीना ने तुरंत मटकी से पानी निकाला और देवराज चौहान पर छींटे मारने लगी। उसे बिना देखे जगमोहन बोला, तुम कहाँ रहती हो? मुँह मेरी तरफ़ कर ले, ज़्यादा शरीफ ना बन। वो युवती हंसकर कह उठी। जगमोहन ने उसे देखा, कहाँ रहती हो? उस तरफ़। उसने एक तरफ़ इशारा किया, वहाँ झोपड़ी है। रात हो रही है, हमारा साथी बेहोश है। क्या हम तुम्हारी झोपड़ी में कुछ देर आराम कर सकते हैं? ताकि तुम मुझे आँखें फाड़ फाड़ कर देखे? नहीं देखूँगा। वो तो ठीक है, जब तुम मेरी झोपड़ी में आराम करोगे तो खाने को भी मांगोगे। भूख लगेगी तो कह ही देंगे खाने को, पूरा नहीं तो आधा खाना खिला देना, नहीं तो मत ही खिलाना। मनसुख ने गहरी सांस लेकर कहा, आगे तुम्हारी शराफत। ठीक है ठीक है, खिला दूँगी खाना भी। तुमने पूछा नहीं कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं? जगमोहन बोला। नगीना पानी की सहायता से देवराज चौहान को होश में लाने का प्रयत्न करने में व्यस्त थी। मुझे क्या, जो भी करो, वो मुँह बिचका कर कह उठी। तुम यहाँ क्या करती हो? सारी बातें यहीं पूछ लेगा तो झोपड़े में आकर मेरा मुँह ताकेगा क्या? वो बोली। बातें बाद में भी हो जाएँगी, जाती हूँ, मुझे खाना तैयार करना है तुम लोगों के लिए। हम भी तुम्हारे साथ चलते हैं, मनसुख ने कहना चाहा। भागी नहीं जा रही, उस तरफ़ सीधा आ जाना, पास ही झोपड़ा है मेरा। और हाँ, उसने नगीना को देखा, पानी लाने की कोई ज़रूरत नहीं, रखा है झोपड़े में, काम चल जाएगा। कहने के साथ ही वो आगे बढ़ गई। जगमोहन और मनसुख उसे जाता देखते रहे, जबकि गुड्डी देवराज चौहान को होश में लाने में व्यस्त थी। जाने क्यों इस युवती को यहाँ पानी के साथ देखकर मुझे हैरानी हो रही है। जगमोहन धीमे स्वर में कह उठा। मुझे हैरानी नहीं हो रही, मनसुख मुस्कुराया। मैं तो सोच रहा हूँ खाने को मिल जाएगा, आराम भी हो जाएगा।
उलझन में फंसे जगमोहन ने अपना ध्यान देवराज चौहान पर लगा दिया। जगमोहन और मनसुख को इसमें ज़रा भी रहस्य न लगा कि उन्हें पानी मिल गया है। सब कुछ सामान्य लगा। दस मिनट बाद ही देवराज चौहान को होश आने लगा। उसके होंठों से निकलती हल्की सी कराह उन्हें सुनाई दी। होश आ गया। मनसुख जल्दी से क्या उठा। जगमोहन और गुड्डी की निगाह पहले से ही देवराज चौहान पर टिक चुकी थी। देवराज चौहान की पलकें कांपी और चंद कोशिशों के बाद उसकी पलकें खुल गईं। उसने बारी बारी सबको देखा। देवराज चौहान को सही सलामत देखकर उनके चेहरे पर खुशी उभरी। तुम ठीक हो? देवराज चौहान के होंठों से सूखा सा स्वर निकला। जगमोहन ने मुस्कुराकर हाँ में सिर हिलाया। वो वो मसेरा कहाँ है? देवराज चौहान बोला। मर गया। जगमोहन ने मार दिया। मनसुख ने कहा। मार दिया? कैसे? देवराज चौहान के चेहरे पर हैरानी उभरी। जगमोहन ने नगीना पर निगाह मारी, फिर क्या उठा। भाभी ने बताया था कि बाईं आंख में जान है उसकी। मैं उसकी बाईं आंख में चाकू मारने में सफल रहा। ओ देवराज चौहान ने नगीना को देखा। नगीना की कांच सी चमकती आंखों को पहचान कर समझ गया कि गुड्डी सामने है। देवराज चौहान ने सूखे होठों पर जीभ फेरी। लो पानी पी लो। नगीना और गुड्डी ने मटकी उठाकर सामने की। देवराज चौहान उठ बैठा। मटकी से पानी पिया तो सूखते गले को राहत मिली। ये पानी मटकी कहाँ से आई? देवराज चौहान क्या उठा। यहाँ रहने वाली युवती पानी लेकर जा रही थी कि हमने उससे मटकी मांग ली। बहुत दयालु है वो। मटकी हमें दे दी, गुड्डी बोली। जगमोहन ने चोर नज़रों से नगीना को देखा। कहाँ है वो? उधर उसका झोंपड़ा है। नगीना ने इशारा किया, जिधर वो गई थी। अब हम वहीं चलकर कुछ देर आराम करेंगे। उसने खाना बनाने को भी कहा है, वो हमें खाना भी खिला देगी। देवराज चौहान के चेहरे पर अजीब से भाव उभरे। वो इस वीरान जगह पर कैसे रह रही है? देवराज चौहान बोला। पता नहीं, गुड्डी ने शांत स्वर में कहा। तुम बेहोश थे, हमारा ध्यान तुम पर था। ऐसे में हम उससे ज़्यादा बात नहीं कर पाए। अब जाएंगे तो उससे बात करेंगे। देवराज चौहान का हाथ माथे पर पहुंचा। मैंने रुमाल बांधा है, खून बह रहा था। मनसुख जल्दी से क्या उठा। देवराज चौहान मनसुख को देखकर मुस्कुराया। कितनी हैरानी की बात है कि तुम बच गए। उसने तुम्हें ऐसे फेंका था जैसे हम पत्थर को दूर फेंकते हैं। इन पेड़ों की वजह से मेरा बचाव हुआ होगा। गिरने का वेग पेड़ों से टकराकर कम हो गया और लेकिन वो था कौन? मनसुख ने सूखे होठों पर जीभ फेरी। अजगर के शरीर की तरह उसकी बाँह लंबी होकर दूसरों को लपेट लेती थी। वो सच में ताकत का दूसरा रूप था। वो हवा में भी उड़ता था अपनी इच्छा अनुसार, देवराज चौहान ने कहा। हवा में? मनसुख का मुंह खुला रह गया। हाँ, ये सब क्या हो रहा है? मनसुख परेशान सा क्या उठा। वो घोड़ा था, तुम उस पर बैठकर चले तो आगे जाकर वो मनुष्य के रूप में बदल गया और तुम्हें मारने की चेष्टा करने। पीताम्बरी की भेजी वो बुरी शक्ति थी। देवराज चौहान गंभीर हो गया। हम उसकी नगरी की तरफ बढ़ रहे हैं और पीताम्बरी नहीं चाहती कि मैं वहाँ पर पहुँच जाऊँ, इसलिए वो मुझे मारना चाहती है। ओ, पीताम्बरी है कौन? मैं ठीक से उसके बारे में अभी कुछ कह नहीं सकता, मैं खुद नहीं जानता। जो बातें मैंने सुनी उससे तो यही समझा कि पूर्व जन्म में तुम पीताम्बरी को जानते थे और शायद कुछ ऐसा ही है, लेकिन अभी मुझे पूर्व जन्म की याद नहीं आई। याद आई कि क्या? हाँ, हैरत है। मनसुख उलझन भरे स्वर में क्या उठा। पूर्व जन्म की बातें मेरे को ठीक से समझ नहीं आ रही।
जगमोहन ने देवराज चौहान से पूछा, तुम चल सकते हो? हाँ, लेकिन शरीर में दर्द हो रहा है। देवराज चौहान बोला, कुछ आराम कर लूँ तो बेहतर होगा। जो युवती मिली थी, शायद उसका झोपड़ा पास ही है, जगमोहन ने कहा। वहाँ चलकर आराम कर लेना। देवराज चौहान खड़ा हो गया। गुड्डी शांत और गंभीर दिख रही थी। देवराज चौहान के साथ वे उस दिशा में चल पड़े जिधर वह युवती गई थी। चलते चलते मनसुख देवराज चौहान से बोला, मैंने कुछ सोचा है, सुनना चाहो तो कहूँ। कहो। हमें पीताम्बरी नगरी की तरफ़ नहीं जाना चाहिए। इस तरह से ये सारा झंझट ही खत्म हो जाएगा। हमने उधर ही जाना है, देवराज चौहान ने कहा। क्यों? मैं नहीं जानता, लेकिन हमारा वहाँ पहुँचना बहुत ज़रूरी है। ये क्या बात हुई कि जानते भी नहीं और पहुँचना भी ज़रूरी है? मनसुख ने अजीब से स्वर में कहा। तभी जगमोहन ने मनसुख की कलाई पकड़ी और चार कदम आगे ले गया। क्या है? मनसुख ने अपनी कलाई छुड़ाई। अंदर की बात नहीं बता रहा देवराज चौहान तुम्हें, जगमोहन धीमे स्वर में बोला। अंदर की बात? हाँ। क्या है अंदर की बात? पीताम्बरी नगरी में ही तो वो खजाना रखा है जो हम लेने आए हैं। जगमोहन का सर धीमा था। सच? हाँ, तभी तो देवराज चौहान तुम्हें स्पष्ट नहीं बता रहा कि वहाँ क्यों पहुँचना है। अब समझा। मनसुख ने संदेह भरी नज़रों से जगमोहन को देखा। लेकिन तुम झूठे हो। झूठा हूँ? तुम पर विश्वास करने को मन नहीं करता। ठीक है, मत करो विश्वास। मनसुख के चेहरे पर उलझन रही। क्या बात हो रही है? देवराज चौहान ने कहा। कुछ नहीं, मनसुख सक पका कर बोला। कुछ नहीं, यूँ ही। इसकी बात का विश्वास न करना, देवराज चौहान बोला। मेरा कोई कसूर नहीं होगा तब। मैं कहाँ इसकी बात का विश्वास कर रहा हूँ? मनसुख ने मुस्कुराने की चेष्टा की। लाख रुपया साथ दे तो मैं तब भी इसकी बात का विश्वास ना करूँ। एक बार धोखा खा चुका हूँ। देवराज चौहान ने चलते चलते गहरी निगाहों से मनसुख को देखकर कहा, तुम कह रहे थे कि मैं पीताम्बरी की नगरी में ना जाऊँ और ऐसी बात नहीं। तुम ठीक समझते हो तो ज़रूर जाओ, मैं साथ हूँ तुम्हारे, चिंता की कोई बात नहीं। बरबस ही देवराज चौहान के चेहरे पर मुस्कान ठहरी। वो समझ गया कि जगमोहन ने फिर से उसे कोई झूठी घुट्टी पिलाई है और मनसुख घुट्टी निकल चुका है। सब आराम से आगे बढ़ रहे थे। गिरने की वजह से देवराज चौहान के कंधे और पीठ में दर्द हो रहा था। इस वक्त वो आराम की ज़रूरत महसूस कर रहा था। इतनी बुरी उछाल के बाद इस तरह गिरना और बच पाना करिश्मा ही था। हम काफ़ी आगे आ चुके हैं और उस युवती का झोपड़ा नज़र नहीं आया। जगमोहन क्या उठा। गोली दे गई लगती है वो। गोली देनी होती तो पानी की मटकी हमें न दे जाती, जगमोहन ने नज़र घुमाते हुए कहा। ओ, पानी की मटकी तो हम वहीं छोड़ आए, मनसुख क्या उठा। कोई बात नहीं, गुड्डी क्या उठी, उसे बाद में जाकर ले, वो रहा झोपड़ा, मनसुख क्या उठा। सबकी निगाह उस तरफ़ उठी। कुछ दूरी पर पेड़ों के बीच में थोड़ा थोड़ा झोपड़ा नज़र आ रहा था। सच बोली थी वो अपने झोपड़े के बारे में। उनके उठते कदम कुछ तेज़ हो गए। ऐसी खराब जगह पर आराम करने को झोपड़ा मिल जाए और खाने को कुछ मिल जाए तो सब तकलीफ़ें कुछ देर के लिए दूर हो जाती हैं। इसी तरह उन्हें भी तकलीफ़ें कम महसूस हो रही थी। वे झोपड़े के पास पहुँच गए। बहन जी, मनसुख ने पुकारा, परंतु कोई आवाज़ नहीं आई, ना ही वो युवती बाहर निकली। गुड्डी के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान उभरी और लुप्त हो गई। और गुड्डी ये न देख पाई कि जगमोहन ने उसकी मुस्कान को उभरते और लुप्त होते देख लिया है।
इसके साथ ही जगमोहन के माथे पर हल्के बल और चेहरे पर सोच के भाव आ ठहरे थे। बहन जी, हम आ गए, मनसुख ने पुनः पुकारा। पहले की तरह इस बार भी कोई जवाब न मिला। तभी जगमोहन आगे बढ़ा और झोपड़े में प्रवेश कर गया। दो कदम भीतर जाकर ठिठका जगमोहन और नज़र घुमाने लगा। वो हॉल कमरे जैसा बड़ा सा झोपड़ा था। आराम करने के लिए नीचे ही चार बिछौने नज़र आ रहे थे और वहाँ पर बर्तनों में मौजूद थे गर्म गर्म सुगंधित खाने, जिनकी महक झोपड़े में फैली हुई थी। परंतु वो युवती वहाँ ना थी। बाकी तीनों भी एक एक करके भीतर आ गए। वो युवती कहाँ है? मनसुख उसे ना पाकर बोला, आप खाना खाइए फिर आराम कीजिए। भाभी, जगमोहन बोला, वो युवती यहाँ नहीं है। किसी काम से गई होगी, गुड्डी ने शांत स्वर में कहा। आ जाएगी, वो खाना हमारे लिए ही बना गई है। वक्त बर्बाद ना करके हमें खाना खाकर आराम करना चाहिए। अभी हमें सफ़र तय करना है। लेकिन जगमोहन की निगाह गुड्डी पर ही थी। इतनी जल्दी वो इतना ज़्यादा खाना कैसे पका सकती है? फिर ये खाना जैसी खुशबू है इसके लिए मसाले तो यहाँ नहीं हो सकते। देवर जी, गुड्डी मुस्कुराकर बोली, ये सवाल मुझसे क्या पूछते हो? जब वो आए तो उससे पूछ लेना। क्या पता उसने पहले से ही खाना बना रखा हो। उसे जितना तुम जानते हो, उतना ही मैं जानती हूँ। तूने उसका नाम पूछा था? मनसुख ने जगमोहन को देखा। जगमोहन ने सोच में डूबे इंकार में सिर हिला दिया। मैंने भी नहीं पूछा। नाम पूछने से क्या हो जाता? नाम पता होता तो उसे चिल्लाकर पुकार लेते, वो जहाँ भी होती आ जाती। उसके बाद सब हाथ मुँह धोकर खाने के लिए बैठ गए। पानी का वहाँ पर्याप्त प्रबंध था। खाना स्वादिष्ट था। खाने के दौरान कोई नहीं बोला। खाना समाप्त करके उन्होंने बर्तन एक तरफ़ रखे, बाहर अंधेरा हो चुका था। एक तरफ़ लालटेन और माचिस रखी थी। उन्होंने लालटेन जला ली, जिसकी पर्याप्त रोशनी झोपड़े में फैल गई। वो चारों बिछौनों पर लेट गए। उनके थकान भरे शरीर को बेहद सुकून मिला लेट कर। अंधेरा हो गया, मनसुख ने कहा। अब तक तो उस युवती को आ जाना चाहिए था। आखिर इस वक्त अंधेरे में अंधेरे में भरे जंगल में वो कहाँ भटक रही होगी? क्या कर रही होगी? नींद ले लो, देवराज चौहान ने कहा, आ जाएगी वो। इसके बाद सब एक एक करके गहरी नींद में डूबते चले गए। अंधेरे में झिंगुरों, चींटों की तरह तरह की आवाज़ें उभर रही थीं। देवराज चौहान की आँख खुली, उसे ध्यान आया कि वो उठा नहीं, उसे हिलाकर उठाया गया है। पास ही नगीना को बैठे पाया। चौहान, बाहर आ। नगीना रूपी गुड्डी बोली और उठकर बाहर निकल गई झोपड़े से। जाने किस खटके से, थके से पड़े जगमोहन की आँख खुली। उसने नगीना को झोपड़े से बाहर जाते देखा तो आँखें पूरी खुल गईं। तभी देवराज चौहान को उठते देखा। वैसे ही पड़ा रहा जगमोहन। देखते देखते देवराज चौहान भी बाहर निकल गया। जगमोहन उठ बैठा। नगीना के पति संदेह का बीज तो नगीना के प्रति संदेह का बीज तो तब से ही उसके मन में उठ चुका था जब नगीना ने देवराज चौहान को घोड़े पर बैठने को मना किया था। और बाद में पता चला कि घोड़ा ही मसेरा का रूप लेकर देवराज चौहान को खत्म कर देना चाहता था। यानी कि नगीना को पहले से ही आभास हो गया था कि कुछ गड़बड़ है। दूसरी बात यह कि नगीना ने उसे बताया कि मसेरा की बाईं आंख पर वार करने से ही वो मर पाएगा। यह रहस्य नगीना को कैसे पता चला? और मसेरा ने मरते समय जगमोहन से कहा था कि उस युवती में कोई शक्ति मौजूद है। उधर नगीना पानी ढूँढने गई, बाद में युवती मटकी के साथ वहाँ पहुँची। उन्हें आराम करने को झोपड़ा भी दे गई और खाना भी खाने को दिया, जबकि वो युवती दोबारा देखने को नहीं मिली। इन सब अजीब बातों का शक जगमोहन जाने क्यों नगीना पर कर रहा था कि मसेरा ने उसे किसी शक्ति के नगीना में होने का ज़िक्र किया था और वो शक्ति ही सब कुछ कर रही है। और अब रात के अंधेरे में नगीना और देवराज चौहान झोपड़े से बाहर क्यों जा रहे हैं, जबकि उन्हें इस जंगली अंधेरे में झोपड़े से बाहर निकलना ही नहीं चाहिए। जगमोहन उठा और दबे पाँव उनके पीछे झोपड़े से निकल गया। नगीना देवराज चौहान के साथ झोपड़े से पचास कदम दूर पहुंचकर रुकी। देवराज चौहान ने नगीना को देखा। इस अंधेरे में भी आँखों में हल्की सी चमक नगीना की आँखों में बसी नज़र आई। वो समझ गया कि उसके सामने गुड्डी मौजूद है। तभी वो बोल पड़ी, क्यों चौहान, तेरे को मना किया था कि घोड़े पर नहीं बैठना? तब मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा कि मुझे घोड़े पर नहीं बैठना चाहिए। देवराज चौहान ने सामान्य लहजे में कहा, साले कुतिया की औलाद, गुड्डी गुर्रा उठी। जब मैंने कहा तो तुझे मेरी बात माननी चाहिए थी। देवराज चौहान के चेहरे पर गुस्सा उभरा। अपनी घटिया माँ की तरह तू भी नखरे दिखाता है। कुत्ता है और तू कुत्ते ही रहेगा। चुप कर। क्यों? गुस्सा आ रहा है क्या जो? तेरी ज़ुबान बहुत चल रही है। देवराज चौहान के होठों से गुर्राहट निकली। अनजाने में मेरे से गलती। तूने तो कह दिया अनजाने में मेरे से गलती हो गई, लेकिन मेरा क्या होगा? इन्हीं खतरों से तेरे को बचाने के लिए मुझे भेजा गया तेरे को कुछ हो गया तो मेरा अस्तित्व खत्म हो जाएगा। क्या मतलब? तेरे को बचाना मेरी ज़िम्मेदारी है। अगर मैं तेरे को ना बचा पाई तो मेरे बड़े भी मेरे को कठोर सज़ा देंगे। मेरी सारी मेहनत और तपस्या मिट्टी में मिल जाएगी। मैं खास ना रहकर साधारण हो जाऊँगी। देवराज चौहान का दिमाग तेज़ी से चल रहा था। ना समझकर भी वो गुड्डी की बातों को बखूबी समझ पा रहा था। किसने भेजा है तुम्हें मेरी सहायता करने के लिए? किसी ने भी भेजा हो, तू अपने काम से मतलब रख, गुड्डी ने शुष्क स्वर में कहा। क्यों भेजा है? इसका जवाब तेरे को खुद ब खुद ही मिल जाएगा। देवराज चौहान उसे देखता रहा। तेरे को मेरी ज़रूरत नहीं तो बोल, मैं नगीना को छोड़कर वापस चली जाती हूँ, गुड्डी बोली। देवराज चौहान समझ न सका कि क्या करे। मैं चाहकर भी नगीना को छोड़कर नहीं जा सकती। या तो मेरे बड़े मुझे वापस आने को कह दें, या तू मुझे जाने को कह दे। सोच लेना, जब भी जाने को कहेगा मैं चली जाऊँगी। देवराज चौहान चुप, तूने मेरी बात नहीं मानी और घोड़े पर बैठ गया। जान जाते आते बची तेरी। तब मेरा अस्तित्व भी खतरे में पड़ गया था। गुड्डी का स्वर बेहद कठोर हो गया। ऐसी गलती तो फिर भी कर सकता है, कुतिया की औलाद। देवराज चौहान के दांत गुस्से से भिज गए। तभी गुड्डी का हाथ घूमा और जोरदार चांटा देवराज चौहान के गाल पर पड़ा। तड़ाक की आवाज़ वहाँ गूंज उठी। देवराज चौहान सिर से पाँव तक गुस्से से काँप उठा। गुड्डी! उसके होठों से गुर्राहट निकली। मैं तेरी इज़्ज़त करता हूँ, इसे तुझ पर हाथ नहीं उठाऊँगा। अगले ही पल गुड्डी का हाथ पुनः घूमा और देवराज चौहान के गाल पर जा पड़ा। चांटे की आवाज़ पुनः उभरी। दांत किटकिटाते हुए देवराज चौहान ने हाथ उठाया, परंतु रोक लिया उसने हाथ। मार, मुझे मारेगा तू? गुड्डी ने गुस्से से कहा। मेरे को तेरी मार से कुछ नहीं होगा, मैं तो हवा हूँ। कभी यहाँ तो कभी सैकड़ों मील दूर पलों में। यही मेरा वजूद है, मेरी शख्सियत है। तेरा हाथ तो अपनी पत्नी को ही लगेगा।
देवराज चौहान ने हाथ नीचे कर लिया। वो गुस्से से भरा पड़ा था। कुत्ता कहीं का। गुस्से में गुड्डी ने कहा और पुनः उसके गाल पर जोरों का चाटा मारा। इस बार देवराज चौहान शांत सा खड़ा रहा। हरामजादे, अब तेरे को याद रहेगा कि तूने मेरी बात माननी है। गुड्डी ने बेहद कठोर स्वर में कहा, इस बात का हमेशा ध्यान रखना तुझे। मैं जो कहूँगी करूँगी वो तेरे भले के लिए ही होगा। याद रख, अगर फिर तूने यही गलती की तो तेरा ये हाल मैं सबके सामने करूँगी। देवराज चौहान ने कुछ नहीं कहा, गुड्डी को देखता रहा। मैं भले के लिए तेरे पास आई हूँ, ऐसे में तेरे को पीटना भी पड़ा तो पीछे नहीं हटूँगी। चल, झोपड़े में जाकर नींद ले ले, सुबह आगे बढ़ने के लिए सफ़र शुरू कर देना। देवराज चौहान जाने के लिए पलटा। चौहान, देवराज चौहान ने ठिठक कर गुड्डी को देखा। अब तेरी तबीयत कैसी है? गुड्डी ने नम्र स्वर में पूछा। ठीक है, पहले से बेहतर है। आराम कर ले, मैं जाऊंगी अब, और भी काम करने हैं, फिर आऊँगी। तेरे को कभी मेरी ज़रूरत पड़े तो गुड्डी कहकर पुकार लेना, नगीना के सामने, तब तू मेरे से बात कर सकेगा। देवराज चौहान ने सिर हिलाया और झोपड़े की तरफ़ बढ़ गया। रहस्यमय शख्सियत गुड्डी ने देवराज चौहान के मस्तिष्क पर अधिकार पाना शुरू कर दिया था। अब गुड्डी धीरे धीरे देवराज चौहान के व्यक्तित्व पर काबू पाती जा रही थी, उस पर हावी होना शुरू हो चुकी थी। इसका उदाहरण सामने था कि गुड्डी के चाटों के जवाब में देवराज चौहान जैसी शख्सियत भी खामोश खड़ी रही थी और देवराज चौहान नहीं जानता था कि आने वाले वक्त में उसके साथ क्या होने वाला है। गुड्डी भी देवराज चौहान के पीछे चल पड़ी। दोनों झोपड़े में पहुंचे। जगमोहन और मनसुख नींद में लगे। लालटेन का प्रकाश वहां फैला हुआ था। वो दोनों अपने अपने बिछौनों पर लेटे और नींद में डूबते चले गए। लेटे लेटे ही जगमोहन अपनी सांसें संयत कर रहा था। देवराज चौहान और नगीना से चंद पल पहले ही वो झोपड़े में आकर लेटा था और अब जगमोहन का मस्तिष्क साए साए कर रहा था। ज्वालामुखी सा फटा पड़ा था उसकी सोचों में। सब कुछ उसने सुना था, सब कुछ उसने देखा था। हक्का बक्का रह गया, हक्का बक्का रह गया था वो। अपने देखे सुने पर भी उसे विश्वास न आ रहा था। नगीना भाभी में कोई शक्ति मौजूद थी, ऐसी शक्ति जिसने देवराज चौहान पर इस हद तक काबू कर रखा था कि अगर वो चाटे मारती है तो देवराज चौहान खामोशी से उन चाटों को स्वीकार कर लेता है। इस शक्ति का नाम गुड्डी है। कौन है गुड्डी? जगमोहन के मस्तिष्क में ढेरों सवाल उठने लगे। वो देवराज चौहान की सहायता के लिए आई है, लेकिन क्यों? सवाल सैकड़ों थे परंतु जवाब एक भी नहीं था। रह रहकर तूफान से उठ रहे थे जगमोहन के मस्तिष्क में। अब उसकी समझ में आ गया था कि कैसे वो युवती पानी की मटकी लेकर वक्त पर पहुंच गई और कैसे नगीना यानी गुड्डी को पता था कि मसेरा की बाईं आंख में उसकी जान बसी हुई है। ऐसे ही सोचों और विचारों में उलझे जगमोहन की आंख लग गई। खड़खड़ करता वो डिब्बा जाने कैसे आगे सरका जा रहा था। तेज आवाज़ उभर रही थी। नीली सी रोशनी उस डिब्बे में फैली हुई थी। नगीना, बाकेलाल राठौर, रुस्तम राव और सोहनलाल मौजूद थे। सोहनलाल लेटा हुआ था जबकि अन्य तीनों बैठे हुए थे। यो डिब्बो तो मारी कमर का सत्यानाश करो। बाकेलाल राठौर अपनी कमर को दबाते क्या उठा। चिंता मत कर बाप, अपनी हड्डी पसली बराबर होइला, रुस्तम राव बोला। खामा खा मुसीबत में फंस गयो।
बाकेलाल राठौर ने गहरी सांस ली। मोन्नो चौधरी तब भी ना दिखो। इबकी बारो तो उसो की गर्दन वट के दूसरो सांस ले पहले कागजों का पैकेट ले लेना, सोहनलाल क्या उठा। वो तो उसो के मरनों के बाद हो तम उसो के कपड़ों से वसूल ले बाकेलाल राठौर ने मूछ पर हाथ फेरा। वो तरसेम बताइला कि इधर मोना चौधरी खजाना लेने के वास्ते आइला। बढ़ियो खजानो उसो मिल, उसो को मिल गयो तो वो हम ले जायो। अब तक खामोश बैठी नगीना क्या उठी। ये डिब्बा कब रुकेगा? यो तो मारे को भी पतो ना होए। दीदी, अपन को ये डिब्बा मंजिल तक पहुंचाएला। क्या मतलब? डिब्बा खामा का अपन लोग को ना सरकाइला। किधर तो ठिकाने का पक्का पहुँचे पहुंचाइला। पल भर के लिए चुप्पी रही। ये बात तो तुमने ठीक कही, सोहनलाल क्या उठा। हमें कहीं पहुंचाना चाहता, लेकिन कहाँ? नगीना ने सोहनलाल को देखा। इस बारे में क्या कहा जा सकता है? यानी कि कोई हमें देख रहा था, उसी ने हमें डिब्बे में फंसा लिया। ये तो स्पष्ट है। छोरे, इधरों तुम्हारे दुश्मनों भी होवे। वो तो सब जगह ही होएला बाप। तम यो जरो भी ना सोचो कि डिब्बो मारे को किधर लेके जाए हो। सोचने की क्या ज़रूरत पड़ेला बाप? जब ये रुकेला तो सब कुछ सामने होएला। मारे को किसी ने वड़ दियो तो खतरा तो पक्का होएला बाप। तम तो मारे को घनी चिंतों में डाले हो। वाकेलाल राठौर मूछ का कोना मसलता क्या उठा। मारे को तो यो समझ में ना आवे कि मारो कोणों से दुश्मनों पैदा हो गयो। कुछ ना बोला कोई। मारे को तो लागे है ये सब मोना चौधरी का ही खेल होवे। कौन सा खेल बाप? ये डिब्बे वाला? बिना डोर के पतंग उड़ाने की चेष्टा ना करेला बाप। आसमान साफ़ है, पतंग में डोर लगा। का मतलब? मोना चौधरी के दस हाथ नहीं होएला कि वो सब कुछ करेला। इधर का जगह उसके लिए भी अनजान होएला। रुस्ता राव सोच भरे सर में क्या उठा। अपन को लगेला कि मोना चौधरी इधर खजाने के चक्कर में ना आएला। का मतलब होवे थारा? वो इधर किसी दूसरे मामले, मामलों के फेर में ही आएला। दूसरो मामलो? हाँ बाप, लेकिन अपन को वो मामला ना समझ में आइला। दीदी, रुस्तम राव ने नगीना को पुकारा। हाँ नगीना के होंठ खुले। अपन को स्पष्ट लगेला कि वो पैकेट अब हाथ नहीं आएला। रुस्तम राव ने कहा, इधर अब महसूस होएला कि मामला लंबा खिंचेला। नई बात होला अब, ये डिब्बा यूँ ही नहीं सरकेला। तम तो मारे को डरायो। मैं रुस्तम राव की बात से सहमत हूँ, सोहनलाल ने गंभीर स्वर में कहा। वो सब मध्यम सी नीली रोशनी में एक दूसरे का मुँह देखने लगे। डिब्बा सरकने की धड़ धड़ की आवाज़ जैसे उनके जीवन का हिस्सा बन चुकी थी। नगीना के चेहरे पर सख्ती सी दिखने लगी। और क्या मामला हो सकता है? नगीना के होंठों से निकला। यही तो समझ में ना आवे बहना। तरसेम ने बताया था कि देवराज चौहान और जगमोहन भी इधर आए सोहनलाल बोला। तरसेम के बारे बारे में जानने के लिए पढ़ें अनिल मोहन का पूर्व प्रकाशित उपन्यास मास्टर, जो कि आपको अनिल मोहन की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वो भी मारे को किधर नहीं दिखो? हर तरफ़ खतरे ही दिखेला बाप, कोई नया रगड़ेला पड़ेला। ये डिब्बा भी पता नहीं कहाँ रुकेगा। सोहनलाल उठ बैठा। मुफ़्त की फ्रंटियर मेल होवे मजों से सैरो करो सोहनलालो। इधर ना कोई स्टेशन होवो ना टिकट चेकर। यो तो सर्ग नरकों का रास्ता ही जानो हो। बाकेलाल राठौर ने गहरी सांस लेकर कहा। तभी सोहनलाल उठा और खड़ा हो गया।
मारो को मारो होगा मैं देखता हूँ कोई रास्ता, शायद इस डिब्बे को खोला या रोका जा सके। यो बिना इंजन के डिब्बा हो वो इसो की आँखें ना हो वो, यो तो सड़क नहीं जानो। परंतु सोहनलाल ने डिब्बे को टटोलना शुरू कर दिया। हम पहले से देखो बैठो, कोई फ़ायदा ना होवे। देखने दे बाप कभी कभी बच्चा भी ठीक निशाना ले ला। ये बच्चों ना होवे, मारो बापो हो यो तो देवराज चौहानों संग कंधों से कंधा मिलाकर काम करियो। उनकी बातों पर ध्यान न देकर सोहनलाल अपने काम पर लगा रहा। नगीना को खामोश बैठा पाकर रुस्तम राव क्या उठा। तुम क्या सोचला दीदी? तुम ठीक कहते हो रुस्तम। हम वास्तव में किसी नए खतरों से सामना करने जा रहे हैं। कैसे सोचेला ये? मेरा मन कहता है। नगीना नगीना गंभीर थी। इस तरह का डिब्बा हमारे सामने नहीं आना चाहिए था, लेकिन ये तो हमें कैद करके जाने किस अनजानी मंजिल की तरफ़ ले जा रहा है। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब तो इसका कोई होएला ही कि हम सब बुरा फंसेला। मुझे तो देवराज चौहान की चिंता हो रही है। नगीना ने गहरी सांस लेकर कहा, वो जाने किस हाल में होंगे। देवराज चौहान बहुत सख्त होएला दीदी। यहाँ पर ऐसे हालात उनके सामने आए तो शायद वो भी कुछ ना कर सकेंगे। बहना, देवराज चौहान इधर आए ही क्यों? मुझे क्या पता। खजाना लेने के वास्ते इधर पहुंचेला होगा, रुस्तम राव ने कहा। इस सवाल का जवाब किसी के पास भी नहीं था। वो सब ये तो सोच भी ना सकते थे कि पूर्व जन्म की अद्भुत दुनिया में तो अद्भुत दुनिया में वो पहुँचने वाले हैं। आधे घंटे की ज़ोर आजमाइश के बाद सोहनलाल वापस आ बैठा। क्यों सोहन लालो फेल हो गया होगा? यहाँ से निकल पाना आसान नहीं, सोहनलाल ने गंभीर स्वर में कहा। देखते हैं ये डिब्बा कहाँ जाकर रुकता है। स्वर्ग में तो रुको, ना ही मने तो बढ़िया कर्म ना करो, नरकों में पहुँच गई थमो ये डिब्बो। लाओ, पारसनाथ बोला, खाने की पोटली मैं उठा लेता हूँ, हंस पड़ी सितारा। लो, तुम क्या समझते हो कि मैं थक गई हूँ? सितारा ने मज़ाक उड़ाने वाले सर में कहा, मैं थकने वाली नहीं, कहो तो तुम्हें भी उठा लूँ, भूल गए क्या सितारा को? मुझे उठाओगी? पारसनाथ के खुरदरे चेहरे पर मुस्कान उभरी। क्यों नहीं, भूल गए? पहले भी तो तुम्हें कई बार उठा चुकी हूँ। एक बार तुम आम तोड़ना चाहते थे, खुशी राम का बाग था वो, याद होगा तुम्हें, परंतु उस आम तक तुम्हारा हाथ नहीं पहुँच रहा था। तुम भी जिद पर अड़ गए कि आम तोड़कर ही रहोगे। तब मैंने तुम्हें उठाया और कंधे पर बिठा लिया। आधा घंटे तुम मेरे कंधे पर बैठे रहे, कहते रहे कि आम तोड़ रहा हूँ। मुझे बहुत हैरानी हुई कि ऐसे क्या आम तोड़ रहे हो तुम, क्या आम तोड़कर नीचे नहीं फेंक रहे? आधे घंटे बाद नीचे उतरे तो तुम्हारे हाथ मुँह सब जगह पर आम लगा हुआ था। तुम मज़े से मेरे कंधे पर बैठे आम खाते रहे थे। तब मैं तुमसे बहुत ज़्यादा नाराज़ हुई थी, दो दिन तुमसे बात भी नहीं की थी। क्यों? मेरे लिए तुमने एक आम भी नहीं तोड़ा था इसलिए, सितारा मुस्कुराकर बोली। तुम खुद तोड़ लेती, तेरे हाथ का तोड़ा आम खाने का मज़ा ही दूसरा है परसों। वो शर्मा कर क्या उठी। दोनों आगे बढ़ते जा रहे थे। हर तरफ़ घना गहरा जंगल था। जंगल में खामोशी कुछ ज़्यादा ही खामोशी थी।
उनके कदमों की धीमी सी आवाज़ें ही उठ रही थीं या फिर सूखे पत्तों की आवाज़ें, जो उनके पाँव के नीचे आकर चरमरा उठते थे। जानता है परसू, तेरे इंतज़ार में वो वहीं बैठी रही, कहीं भी नहीं गई। वहाँ क्यों? तेरे को तो गाँव में रहना चाहिए था। तेरे को नहीं पता, वो जगह गाँव की ही तो है। गाँव की? हाँ, जहाँ मैं तुझे इंतज़ार करती मिली वो मंदिर हुआ करता था गाँव का। मेरी समझ में कुछ नहीं आया। समझाती हूँ। सितारा चलती हुई सिर हिलाकर बोली, नब्बे बरस पहले गाँव तूफ़ान में बर्बाद हो गया था। उसके बाद गाँव वालों ने फिर से बसने की चेष्टा की, लेकिन तूफ़ान बार बार आते रहे तो गाँव वालों ने फैसला किया कि वहाँ से दूर बस जाते हैं। फिर सब चले गए, यहाँ से बहुत दूर, लेकिन मैं नहीं गई। तूफ़ान मंदिर का कुछ नहीं बिगाड़ सका, इसलिए मैं साफ़ सफ़ाई करके वहीं रहने लगी। मंदिर की मूर्तियाँ? मूर्तियाँ तो गाँव वाले अपने साथ ले गए थे। वहाँ मंदिर बनाकर मूर्तियाँ वहीं स्थापित कर दी थी। तेरे को भी उनके साथ चले जाना चाहिए था। चली तो जाती, लेकिन पेशीराम ने कहा था कि परसों यहीं पर आएगा। अगर तू गाँव चली गई तो परसों से मुलाकात नहीं होगी, तो मैं गाँव कैसे चली जाती? पेशीराम की बात सच हुई ना, तू आ गया, मेरे सारे दुख दर्द दूर हो गए। सितारा की आँखें छलछला उठी। चलते चलते पारसनाथ ने उस पर नज़र मारी। मैं हमेशा को तेरे, मैं हमेशा तेरे को ही याद करती रहती थी। जाने किसकी नज़र लग गई थी हमारे ब्याह को। पीताम्बरी की काली नज़र लगी होगी। पीताम्बरी के बारे में कुछ और बता। क्या बताऊँ, सब बता तो दिया। जाने क्यों मैं इसके बारे में और जानना चाहता हूँ। सितारा ने तुनक कर पारसनाथ को देखा। इसका मतलब तू अभी भी पीताम्बरी जाना चाहता है? मैं पीताम्बरी को नहीं जानता, उसके बारे में मुझे कुछ भी याद नहीं। तो फिर क्यों बात करना चाहता है उसके बारे में? यूँ ही दिल चाहता है। देख परसू, मेरी बात को मजाक मत समझना। अगर इस बार तूने पीताम्बरी को चाहा तो मैं कुएँ में कूद कर जान दे दूंगी। ये सब बातें तब करना जब तेरे बारे में मुझे याद आ जाए। अभी तो मैं तुझे भी नहीं जानता। तो क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? ये तो मैंने नहीं कहा। मैंने कहा है कि मुझे अभी पीछे की बातें याद नहीं आई। याद आ जाएंगी तो तू तब क्या करेगा? पता नहीं, पहले याद तो आने दे। तेरे को पीताम्बरी के बारे में कुछ नहीं बताना तो मत बता। तेरे को कुछ याद नहीं तो बता देती हूँ। ये तो तेरे को बता ही दिया था कि पीताम्बरी को बेटी बनाकर तांत्रिक कल्पनाथ अपने साथ ले गया था। उसके कुछ बरसों बाद पीताम्बरी जब सामने आई तो बहुत बड़ी जादू टोने करने वाली बन चुकी थी। इस विद्या में वो माहिर हो चुकी थी और अपने रहने के लिए उसने अलग स्थान चुना, जिसे कि आज पीताम्बरी नगरी कहते हैं। कहते हुए सितारा पल भर के लिए ठिठकी। सुनने में आता रहा कि पीताम्बरी और भी बड़ी विद्या सीख रही है, जिसके लिए वो अपनी नगरी छोड़कर चली जाती है। पारसनाथ चलते उसकी बातें सुन रहा था। सौ बरस के बाद पीताम्बरी तंत्र मंत्र की बहुत बड़ी विद्याधारी बन गई। सुना कि उसने ये सारी विद्याएं रामभूत नाम के तांत्रिक से सीखी, जो शमशान में रहता था। उससे सब कुछ सीखने के बाद पीताम्बरी ने उसकी जान ले ली। क्यों? क्योंकि जो विद्याएं पीताम्बरी ने रामभूत से सीखी थी, उन विद्याओं को सिर्फ रामभूत ही जानता था, और रामभूत वो विद्याएं किसी को नहीं सिखाता था कि सीखने वाले ने उन विद्याओं का गलत इस्तेमाल किया तो तबाही मच जाएगी। परंतु पीताम्बरी ने रामभूत को अपने रूप जाल में फंसा लिया। जब तक वो विद्याएं सीखती रही, तब तक वो रामदूत की रामभूत के बिन ब्याह की पत्नी बनकर रही। ऐसे में रामभूत ने उसे सब कुछ तंत्र मंत्र की विद्याएँ सिखा दी। परंतु पीताम्बरी को यह शंका थी कि यह महत्वपूर्ण विद्याएँ रामभूत किसी और को भी सिखा सकता था, जबकि उन खास विद्याओं की एकमात्र मालकिन सिर्फ़ वही बने रहना चाहती थी। इसलिए रामभूत को मार दिया कि उससे वो विद्याएँ कोई और ना जान सके। हाँ उसके बाद पीताम्बरी की शक्तियाँ फैलने लगी। परसों सच में उसका मुकाबला आज कोई नहीं कर सकता। पीताम्बरी इतनी बड़ी हो चुकी है अपनी विद्या में कि उसकी नगरी में जादू टोने के आविष्कार होते हैं। इन सारे कामों की करता धरता वही है। आविष्कार को पूर्ण करके उसे तुम्हारी दुनिया में भेज देती है। पारसनाथ के चेहरे पर गंभीरता के भाव थे। अपने मंत्रों द्वारा पीताम्बरी बहुत कुछ कर सकती है। मुझे तो सुनकर ही डर लगता है। लोग उसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते। मरना है क्या? आवाज़ उठाना तो दूर पीताम्बरी नगरी की तरफ़ भी कोई देखने को राज़ी नहीं। इधर तो कोई आता ही नहीं। पहले कुछ लोग इधर आए थे, वो ज़िंदा वापस नहीं जा सके। मार दिया उन्हें। मार ही दिया होगा। बहुत बुरी है पीताम्बरी। अब तो उसके नाम से लोग डरते हैं। पारसनाथ कुछ ना बोला। एक बात मानेगा परसू? बोल, तू पीताम्बरी की नगरी मत जा। मेरा वहाँ पहुँचना बहुत ज़रूरी है। सितारा गहरी सांस लेकर रह गई। तू मेरा विश्वास नहीं कर रहा कि पीताम्बरी नगरी बहुत बुरी है। सितारा गहरी सांस लेकर बोली, विश्वास है, इनकार नहीं करता। तो फिर क्यों जाता है उधर? देवा और मिन्नो ने भी वहीं है, वहीं जाना है। ऐसे में मेरा वहाँ से दूर रहना ठीक नहीं। तू ये सोच कि तेरे को पता ही नहीं कि देवा और मिन्नो पीताम्बरी नगरी पहुँच रहे हैं। मैं सिर्फ़ इतना जानता हूँ कि मुझे पता है। सितारा बेमन से पारसनाथ के साथ आगे बढ़ती रही। तेरा उधर जाने का मन नहीं तो मत जा, यहीं रुक जा, मैं खुद ही चला जाऊँगा। कैसी बातें करता है? तेरे साथ तो मैं कुएँ में भी कूद जाऊँ। अभी कितनी देर का रास्ता है? थक गया, उठा लूँ? यूँ ही पूछा है, पारसनाथ ने मुस्कुराकर उसे देखा। डेढ़ दो दिन तो लगेंगे ही, सितारा बोली। दोपहर बाद जंगल में एक महात्मा की कुटिया के पास पहुँचेंगे, वहीं पर खाना खाएँगे, महात्मा के दर्शन करना तुम। पाँच साल पहले उन्होंने मुझे बताया था कि परसों के आने में ज़्यादा वक्त नहीं है। उनकी बात तो सच निकली, बहुत अच्छे हैं वो। वो जंगल में ही रहते हैं? हाँ। साथ में और कौन कौन रहता है? अकेले ही रहते हैं और तपस्या करते रहते हैं। तो खाते क्या हैं? मुझे क्या पता। पारसनाथ उस महात्मा के बारे में सोचने लगा। दोनों के कदम तेज़ी से उठ रहे थे।
शाम के चार बज रहे थे जब पारसनाथ और सितारा जंगल में बनी छोटी सी कुटिया के पास पहुँचे। कुटिया के आसपास की जगह पर अच्छी तरह सफ़ाई कर रखी थी। फूलों के कुछ पौधे भी लगे नज़र आ रहे थे। स्पष्ट महसूस हो रहा था कि कुटिया के आसपास साफ़ सफ़ाई का खास ध्यान रखा जाता है। यही है महात्मा की कुटिया, पारसनाथ ने पूछा। हाँ आओ, पहले महात्मा जी के दर्शन कर लें, उसके बाद हरी घास पर बैठकर खाना खाएँगे। कहने के साथ ही सितारा ने पोटली नीचे रखी और कुटिया में प्रवेश कर गई। पारसनाथ ने भी भीतर प्रवेश किया।
कुटिया के कोने में आसन पर वो व्यक्ति बैठा ध्यानमग्न था। उसकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी पेट तक जा रही थी। सिर के बाल पीछे को संवारे हुए गर्दन तक जा रहे थे। गले में माला पहन रखी थी, माथे पर चंदन का तिलक था और चेहरे पर धूनी मल रखी थी। कमर के गिर्द धोती लपेट रखी थी। सितारा आगे बढ़ी और उनके सामने सिर झुका लिया। पारसनाथ की निगाह उस पर जा टिकी। अपनी तपस्या में वो इतना लीन था कि उसे कुछ भी होश नहीं था जैसे। सितारा ने पारसनाथ को देखा, फिर उसके पास पहुँची और दबे स्वर में बोली, प्रणाम करो। पारसनाथ ने हाथ जोड़ दिए। ऐसे नहीं, नीचे बैठकर, इनके आगे सिर झुकाकर। ऐसे ही ठीक है, पारसनाथ ने कहा। धीरे बोलो, महात्मा जी की तपस्या टूट जाएगी। नीचे झुककर प्रणाम करो। सितारा की आवाज़ में डांट के भाव थे। पारसनाथ ने सितारा की बात मानी और उसके कहे मुताबिक ही प्रणाम किया। आओ, बाहर चलकर खाना खाते हैं। सितारा ने कहा और पारसनाथ का हाथ पकड़े बाहर निकल आई। उसी पल महात्मा की आँखें खुल गईं। उनकी आँखों में तपस्या का तेज चमक रहा था। वो कई पलों तक यूँ ही बैठे सामने देखते रहे, फिर बुदबुदा उठे। आ गया परसू? आना ही था तुझे। आखिर आ ही गया वो वक्त जिसका मुझे इंतज़ार था। पारसनाथ और सितारा ने खाना खा लिया। सितारा के ज़ोर ज़बरदस्ती करने की वजह से पारसनाथ ने कुछ ज़्यादा ही खा लिया था। कुटिया के बाहर ही पानी का मटका रखा था जिसमें से उन्होंने पानी पिया। ये महात्मा हर वक्त इसी तरह समाधि में रहते हैं? पारसनाथ ने पूछा। रहते होंगे, मुझे ज़्यादा नहीं पता। दो तीन बार मैं महात्मा जी के दर्शन करने आई थी। हर बार मुझे तो कुटिया के बाहर ही बैठे मिले। अब समाधि लगा रखी है तो लगी रख, लगा रखी होगी। सितारा ने सामान्य स्वर में कहा। पारसनाथ ने कुछ नहीं कहा। आराम करना है या आगे चलना है? पारसनाथ एकाएक बोला, तुम थक गई हो तो आराम कर, मेरी परवाह मत करो, मैं नहीं थकती। तुम्हारा जो मन हो वो कहो। सितारा बोली, यहाँ से चलेंगे, मैं तुरंत पीताम्बरी नगरी पहुँच जाना चाहता हूँ। तभी भीतर से निकलकर महात्मा कुटिया के द्वार पर आ खड़े हुए। महात्मा जी, सितारा के होंठों से निकला और हाथ जोड़े वो आगे बढ़ी। तेरे को कितनी बार बोला है कि मेरे आगे सिर मत झुकाया कर। सितारा वहीं टटक गई, सिर हिला दिया। पारसनाथ की एकटक निगाह महात्मा पर थी। सितारा फ़ौरन पारसनाथ पारसनाथ के पास पहुंचकर दबे स्वर में क्या उठी। देख क्या रहे हो? महात्मा जी को प्रणाम करो। परंतु पारसनाथ उसे देखता रहा। सितारा ने पुनः कहा, किसी पर दबाव नहीं डालते कि वह सामने वाले को प्रणाम करे। महात्मा जी की चमक भरी निगाह पारसनाथ पर थी। पारसनाथ उसे ही देख रहा था। मुझे तेरे आने का कब से इंतज़ार था परसू? परंतु पारसनाथ की निगाह तो महात्मा के माथे पर नज़र आ रहे निशान पर टिक चुकी थी। वो कोई पुराना निशान था, चोट का निशान, कुछ गहरा, कुछ चौड़ा। क्या देख रहा है परसू? ये ये आपके माथे का निशान। पारसनाथ ने अजीब से स्वर में कहा, ये ये निशान, ऐसा ही निशान मेरे दोस्त शिलाजीत के माथे पर था। मैंने उसे पत्थर मारा था तो गहरा जख्म हो गया था, फिर ऐसा ही निशान रह गया था। महात्मा के होठों की मुस्कान गहरी हो गई। तो तेरे को पूर्व जन्म की बातें याद आ रही हैं? हाँ शिलाजीत मेरे पूर्व जन्म का ही दो तो दो का ही तो दोस्त था, लेकिन आप आप कौन है? मैं तेरा दोस्त शिलाजीत ही हूँ। सितारा के चेहरे पर हैरानी आ ठहरी। पारसनाथ चौंका, फिर चेहरा खुशी से भर उठा। शिलाजीत, परसू।
पारसनाथ तुरंत आगे बढ़ा और शिलाजीत के गले लग गया। सितारा तो हैरान हो चुकी थी, उसके होंठों से निकला, महात्मा जी तुम्हारे दोस्त शिलाजीत हैं? हाँ। पारसनाथ खुशी भरे अंदाज में शिलाजीत से अलग होता हुआ बोला ओ सितारा ने गहरी सांस लेकर कहा, ये वही शिलाजीत है जो तब तुम्हारे साथ रहता था जब तुम पीताम्बरी के दीवाने थे? हाँ। सितारा ने नाराज़गी भरी नज़रों से महात्मा को देखा। मैंने शिलाजीत नाम तो सुन रखा था, परंतु तुम्हें देखा कभी नहीं था। देखा होता तो शायद तुम्हें पहचान जाती। सितारा बोली, तुम शिलाजीत हो तो सबसे पहले एक बात का जवाब दो। क्या? तुम्हें मालूम था कि परसों का मेरे से ब्याह हो गया तो फिर तुमने इसे पीताम्बरी के चक्कर में पड़ने से रोका क्यों नहीं? जानते नहीं अपनी औरत के होते हुए दूसरी औरत पर नज़र रखना पाप होता है? तब मैं नहीं जानता था कि इसका ब्याह तुमसे हो चुका है। झूठ मत बोलो, तुम जानते थे। बाद में पता चला था। तो तभी तुम इसे रोककर वापस मेरे पास पहुँचा देते? मैं ऐसा ही करता सितारा, लेकिन वक्त आगे निकल गया था। पर परसों दीवाना हो गया था पीताम्बरी का। तब मैंने इसे बहुत रोका, लेकिन इसने सुनी कहाँ मेरी? पीताम्बरी की एक झलक पाने के लिए पागल हो चुका था ये। पीताम्बरी का यही हाल देवा को लेकर था। पीताम्बरी जब देवा की झलक पाने जाती तो परसों दूर रहकर पीताम्बरी को निहारता रहता। ये पीताम्बरी के लिए पागल था और पीताम्बरी देवा के लिए। कैसा अजब खेल था। पीताम्बरी को पता था कि परसों उसे चाहता है? क्यों नहीं पता था? परसों कई बार पीताम्बरी के सामने अपने प्रेम का इजहार कर चुका था, परंतु पीताम्बरी को तो इसकी परवाह भी नहीं थी। उसने स्पष्ट कह दिया था कि वो देवा से प्रेम करती है। ओ इस पर तो ये पीताम, इस पर भी ये पीताम्बरी का ही दीवाना था। तब तक मुझे पता चल गया था कि इसका ब्याह तुम्हारे साथ हो चुका है। ऐसे में मैंने इसे तुम्हारे पास लौट जाने को बहुत कहा। ये सुनते ही कहा था मेरी। तभी मिन्नो नगरी की मालकिन बना दी गई। उसके देवा के साथ झगड़े आरंभ हो गए थे। पढ़िए अनिल मोहन के पूर्व प्रकाशित उपन्यास, जीत का ताज ताज के दावेदार और कौन लेगा ताज। ये तीनों ही उपन्यास आपको अनिल मोहन की प्लेलिस्ट में मिल जाएँगे। मिन्नो ने परसी को अपने पास बुला लिया तो ये झगड़ों में व्यस्त हो गया था। एक दो बार मुझे मिला तो पीताम्बरी का हाल पूछा, लेकिन तुम्हारा नहीं पूछा। ओ, सुनकर मेरे को तकलीफ़ पहुँची। सितारा भर्राए स्वर में क्या उठी। पारसनाथ खामोश रहा, सितारा को देखता रहा। तूने पहचान लिया सितारा को? याद आ गई इसकी? नहीं। जल्दी, सब कुछ याद आ जाएगा। आ, इधर घास पर बैठकर बातें करते हैं। तीनों पास ही छाया में घास पर जा बैठे। ये तूने अपना क्या हाल बना रखा है शिलाजीत? अच्छा हाल है। महात्मा शिलाजीत मुस्कुराया। मिन्नो और देवा के झगड़े में धीरे धीरे पूरी नगरी कूद पड़ी थी। बहुत खून खराबा हुआ, सब कुछ तबाह हो गया। ऐसे में मेरा मन बहुत ख़राब हुआ और मैं गुरुवर की शरण में चला गया। उन्होंने ही मुझे आगे का रास्ता दिखाया। आज मैं साधारण लोगों से बहुत दूर हूँ। कई विद्याएँ पा चुका हूँ तपस्या करके और अभी बहुत कुछ पाना है। पारसनाथ शिलाजीत को देखता रहा। मुझे मालूम था कि तू आएगा और सितारा के साथ मेरे से मिलेगा, शिलाजीत ने कहा। कैसे पता था? तपस्या की विद्या ही मेरे ज्ञान का रास्ता है, शिलाजीत ने मुस्कुराकर कहा।
तेरे से मिलकर मुझे खुशी हुई। सुना है पीताम्बरी तंत्र मंत्र की बहुत बड़ी साधक बन गई है। हाँ ठीक सुना है। शिलाजीत ने गंभीर स्वर में कहा, याद आया तेरे को पीताम्बरी के बारे में? नहीं, बहुत जल्दी याद आ जाएगा। मैं जानता हूँ कि तू पीताम्बरी नगरी जा रहा है परसों। हाँ क्या करेगा वहाँ जाकर? महात्मा शिलाजीत गंभीर था। मिन्नो और देवा भी उस तरफ़ गए हैं। पेशीराम ने बताया था कि दोनों में जानलेवा झगड़ा होगा। उस झगड़े को रोकना है मैंने। झगड़ा रोक लेगा तू? कोशिश करूँगा। सफल हो जाएगा कोशिश में। मिन्नो तेरी बात मानकर झगड़ा रोक देगी? शिलाजीत ने गंभीर स्वर में पूछा। विश्वास के साथ कुछ नहीं कह सकता। पारसनाथ के चेहरे पर हल्की सी बेचैनी ठहरी। सितारा उनकी बातें सुनती हुई बारी बारी दोनों को देख रही थी। मेरे ख्याल में तो मिन्नो तेरी एक बात ना सुनेगी, देवा से झगड़ा ना करने के बारे में। मैं देवराज चौहान को रोकने की चेष्टा, तू तो मिन्नो का साथी है। जब मिन्नो तेरी बात नहीं सुनेगी तो देवा तेरी बात की परवाह क्यों करेगा? पारसनाथ के होंठ बिछ गए। तेरे को पता है? मेरे को तो कब से इस बात का ज्ञान है कि जब तू मिलेगा तब पीताम्बरी की नगरी में क्या होगा। विद्या से मैं मालूम कर लेता हूँ। मुझे बता क्या होगा? नहीं बता सकता। तेरे को कुछ भी बताने की मनाही है। किसने मना किया है? विद्या ने। जब विद्या द्वारा कोई सवाल पूछा जाता है तो विद्या इस बात का संकेत दे देती है कि ये बात किसी से कहनी है या नहीं। ये तो भविष्य की बातें हैं कि पीताम्बरी की नगरी में कैसा तूफ़ान आने वाला है, कैसा तांडव होने वाला है। मैं तो तेरे को इतना ही कह सकता हूँ कि तेरा वहाँ जाना ठीक नहीं। शिलाजीत के स्वर में गंभीरता के भाव थे। मुझे वहाँ हर हाल में जाना है शिलाजीत। पारसनाथ दर्द स्वर में क्या उठा। मैं जानता हूँ कि तू रुकेगा नहीं, पहले से ही जानता था, लेकिन कहकर मैंने अपना कर्म पूरा किया। पारसनाथ व्याकुल सा उसे देखता रहा। सितारा, शिलाजीत ने उससे कहा, तू परसों के साथ वहाँ मत जा, तेरा वहाँ जाना कतई ठीक नहीं होगा। ये कैसे हो सकता है? सितारा के होंठों से निकला। क्यों नहीं हो सकता? इतने लंबे इंतज़ार के बाद मेरा पति मुझे मिला है और आप कहते हैं कि मैं इसे अकेला जाने दूँ? ये तो संभव ही नहीं। परसों के साथ तो मेरा जन्म मरण का साथ है। एक बार इसे अकेला जाने देकर मैं भुगत चुकी हूँ। अब इसे अकेला छोड़ने की गलती मैं किसी भी हाल न, हाल में ना करूँगी। सितारा पक्के स्वर में क्या उठी? मैं जो कह रहा हूँ वो भले के लिए भला हो या बुरा, मैं तो परसों के साथ ही रहूँगी। तेरी मर्ज़ी, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कर सकता। कुछ पल उनके बीच खामोशी रही। शिलाजीत। पारसनाथ क्या उठा? कुछ तो मुझे बता दे कि पीताम्बरी नगरी में क्या होगा, ताकि मैं पहले से ही सतर्क रहूँ और सामने आने वाले हालात से निपट सकूँ। मैं ना बताने को मजबूर हूँ। दोस्ती का भी तेरे को ख्याल नहीं। दोस्ती दुश्मनी की बातों से मैं बहुत आगे निकल चुका हूँ। अब मैं विद्या के आदेश के बिना कुछ नहीं कर सकता। शिलाजीत ने शांत स्वर में कहा यह सोच कि जहाँ मंत्र तंत्र से हर काम किया जाता है, वहाँ तू क्या कर पाएगा? पारसनाथ उसे देखता रहा।
हाथों पाँव, हाथ पाँव की लड़ाई नहीं होती उस नगरी में, शिलाजीत ने कहा। खामोश वार होते हैं। ऐसे में तू क्या बच पाएगा? अपने साथ साथ सितारा को भी, सितारा की जान की, जान भी गंवा देगा। तभी तो तेरे को जाने से मना कर रहा हूँ। मैं जाऊँगा शिलाजीत। वो तो मुझे पता ही है कि तू जाएगा। एक बात जान ले कि मिन्नो और पीताम्बरी खास सहेलियाँ हैं। मालूम है मुझे, सितारा कह उठी। मिन्नो ने पीताम्बरी के प्यार के लिए देवा को आज़ाद कर दिया था। आज भी वो दोनों एक ही हैं। तू मिन्नो का साथी है, इसलिए तेरी जान बची रह सकती है वहाँ। पीताम्बरी के लोग तेरे को कुछ ना कहेंगे। फिर भी तेरा वहाँ जाना ठीक नहीं होगा। भला चाहता है तो मत जा। रोकूँगा नहीं तेरे को। शिलाजीत ने धीमे स्वर में कहा। फिर गले में डाल रखी माला उतार कर सितारा की तरफ़ बढ़ाई। ले, इसे पहन ले। सितारा ने ना समझने वाले भाव से माला थामी। पीताम्बरी की नगरी में जो तेरे को सबसे प्यारा लगे उसे यह माला पहना देना। तब वहाँ की शक्तियाँ उसका कुछ ना बिगाड़ सकेंगी। फिर तो मैं ये अभी परसों के गले में जल्दी मत कर। इस बात का फैसला करने का मौका तेरे को पीताम्बरी नगरी में मिलेगा कि माला किसके गले में डालनी है। इस वक्त तू ये माला अपने गले में डाल ले। शिलाजीत की आवाज़ में आदेश के भाव थे। सितारा ने माला स्वयं पहन ली। पारसनाथ गंभीर व्याकुल सा शिलाजीत को देखे जा रहा था। तू मेरे से बहुत कुछ छिपा रहा है शिलाजीत। पारसनाथ क्या उठा? महात्मा शिलाजीत खामोश रहा। तू नहीं बताएगा। जवाब में शिलाजीत मुस्कुराकर बोला, मेरे पास अभी इतनी ताकत नहीं है कि जो मैं भविष्य को तेरे सामने रख दूँ, लेकिन जानता है तू, बता नहीं सकता। पचास बरस की तपस्या के बाद मेरी विद्या में बढ़ोतरी होगी, तब तेरे को मैं अपनी इच्छा से बातें बता पाऊँगा। अब नहीं नहीं, संभव ही नहीं। शिलाजीत ने इनकार में सिर हिलाया। पारसनाथ के होठों पर शांत सी मुस्कान उभरी। तो अब मैं जाऊँ? ये तेरी जिद है, मैं तो नहीं चाहता कि तू जाए। देवा और मिन्नो पीताम्बरी नगरी पहुँच चुके हैं, पारसनाथ ने पूछा। मिन्नो पहुँचने वाली है, देवा दो दिन बाद पहुँचेगा, शिलाजीत ने कहा। पारसनाथ उठ खड़ा हुआ। जाने का विचार पक्का है तेरा? हाँ सच में। मैं तुझे रोक सकता तो अवश्य रोकता, परंतु उसका अधिकार मेरे पास नहीं है। सितारा भी खड़ी हो गई, बचे खाने की पोटली संभाल ली। अच्छा महात्मा जी, सितारा ने हाथ जोड़े। जाओ, प्रभु ही भला कर सके तो करेंगे। सितारा पारसनाथ के साथ आगे बढ़ गई। सफ़र पुनः आरंभ हो गया। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि महात्मा तुम्हारा दोस्त शिलाजीत होगा, सितारा ने कहा। मैं भी उसे माथे के निशान से ही पहचान पाया। तुझे धीरे धीरे पहले जन्म की बातें याद आ रही हैं? हाँ पारसनाथ विचार भरे सर में क्या उठा। शिलाजीत ने तुम्हें यह नहीं बताया कि अब पीताम्बरी नगरी में कैसा वक्त आने वाला है? वो मजबूर होगा। कान में तो बता सकता था। पारसनाथ गहरी सांस लेकर रह गया। उसकी दी माला ने तो मुझे उलझन में डाल दिया एक एक सितारा ने कहा। हाँ उस बात ने मुझे भी सोचने पर मजबूर किया है, पारसनाथ ने गंभीर स्वर में कहा। कहता है जो प्यारा लगे पीताम्बरी नगरी में उसके गले में डालना, मुझे तुझसे प्यारा भला कौन लगेगा? शायद शायद हालात बदलेंगे वहाँ।
तो क्या हालात की वजह से मुझे कोई और प्यारा लगने लगेगा? मैं ये बात झुटला दूँगी। पारसनाथ मुस्कुराया। होनी को झुटलाया नहीं जा सकता। परसों एकाएक सितारा व्याकुल सी कह उठी। अब जाने क्यों मुझे पीताम्बरी नगरी में जाने से डर सा लगने लगा है। मैं हूँ तेरे साथ। मन में घबराहट है कि मैं तुम्हें कहीं खो ना दूँ। सब ठीक रहेगा। इतना तो हौसला है कि पीताम्बरी तेरे को कुछ नहीं कहेगी। सितारा क्या उठी। वो मिन्नों की सहेली है। तब तो पीताम्बरी से मेरा करीब का वास्ता हो जाएगा। पारसनाथ मुस्कुराया। क्यों? सितारा तुनक कर बोली, क्योंकि मैं मिन्नों के पास रहूँगा। ये क्यों भूलता है कि मैं तेरी बगल में रहूँगी? तूने पीताम्बरी को दीवान की भरी नज़रों से देखा तो वहीं पर तेरे से ऐसा झगड़ा करूँगी, ऐसा झगड़ा करूँगी कि फिर पीताम्बरी तेरे सामने भी नहीं पड़ेगी। सितारा ने मुँह फुलाकर कहा। पारसनाथ हौले से हंस पड़ा। दोनों तेज़ी से आगे बढ़ते जा रहे थे। पारसनाथ के मन मस्तिष्क में खलबली मची हुई थी कि पीताम्बरी की नगरी में कैसे हालात सामने आएँगे। उड़न तश्तरी जैसे विमान की रफ्तार एकाएक कम होने लगी। चारों चौके। शायद हम पहुँच गए। मोना चौधरी के ऑटो से निकला। कहाँ? जहांगीर बोला। क्या पता, लेकिन यहाँ, जहाँ ये उड़न तश्ती ले जाना चाहती थी, वहाँ हम आ पहुँचे रफ्तार कम हो रही है। अब जाने किस मुसीबत में फंसने वाले हैं। छोटू लंबी सांस लेकर कह उठा। महाजन के चेहरे पर गंभीरता नज़र आ रही थी। एकाएक उनकी कुर्सियाँ टेबल जोरों से हिलने लगी। कोई सहारा थाम लो। मोना चौधरी ने तुरंत उठते हुए एक तरफ़ की दीवार में लगी किसी चीज़ को मजबूती से पकड़ लिया। उड़न तश्ती लैंड हो रही है। महाजन छोटू और जहांगीर ने भी ऐसा ही किया। हे ईश्वर, छोटू बड़बड़ा उठा, बचाना हमको। उड़न तश्तरी के खास अंदाज में हिलने के कारण उनके दिल गले तक आने की चेष्टा करने लगे। इससे वे समझ गए कि वो ज़मीन पर उतर रही है। चारों के चेहरे पर सवाल थे कि वे कहाँ पहुँच गए हैं। एकाएक सब कुछ थम सा गया। सब कुछ सामान्य लगने लगा। अब उड़न तश्तरी हिल नहीं रही थी और वो सब भी शांत खड़े थे। कुछ पलों तक वह सन्नाटा सा उभरा रहा। लगता है हम ज़मीन पर आ पहुँचे, मोना चौधरी गंभीर स्वर में बोली। यहाँ हमारे लिए खतरा हो सकता है। महाजन ने मोना चौधरी को देखा। हाँ, कुछ भी हो सकता है। खजाना मिला नहीं और खतरा में घेरे रहता है। जहांगीर ने व्याकुल स्वर में कहा, छोटू तो ही मुझे यहाँ लाया। जगदम्बा के खजाने के बारे में सुनते ही मोना चौधरी को बुलावा भेज दिया। क्या ज़रूरत थी जो? मुझे क्या पता था कि इन सब मुसीबतों से खजाना लेने निकला है तो मुसीबतें तो आएँगी। अब चुप रह, छोटू ने मुँह बनाकर कहा। मोना चौधरी वहाँ टहलने लगी। बार बार उसकी निगाह छत की तरफ़ जा उठ रही थी, जहाँ से वो भीतर आए थे। उसके ख्याल से वो रास्ता अब खुल जाना चाहिए, परंतु वो अभी तक बंद था। अब क्या किया जाए? महाजन ने बात करने के लहजे में कहा। हम ना तो पहले कुछ कर रहे थे और ना ही अब करने की स्थिति में। मोना चौधरी शांत मुस्कान के साथ क्या उठी। जो हमारे साथ ये सब कर रहा है, वही आगे भी करेगा, जो उसे करना होगा। लेकिन ये तो पता चले कि कौन हमारे साथ। तभी महातांत्रिक का स्वर वहाँ गूंज उठा।
आप सबका पीताम्बरी नगरी में स्वागत है। पल भर के लिए इस आवाज़ को सुनते ही वे ठिठक गए। तुम महातांत्रिक? महाजन के होठों से निकला। सही पहचाना। मेरी आवाज़ ही मेरी खास पहचान है। आवाज़ पुनः कानों में पड़ी। हर जगह मेरा जा पाना संभव नहीं हो पाता, इसलिए अपनी आवाज़ भेजकर ही काम चलाना पड़ता है। क्या हम पीताम्बरी नगरी में आ पहुँचे? Mona Chaudhary ने पूछा। अवश्य। यहाँ हमें क्यों लाया गया है? क्योंकि आप आना चाहते थे। हम तो खजाना लेने जगदम्बा की मीनार में आए थे। यहाँ आने का हमारा कोई इरादा नहीं था। महातांत्रिक के हौले से हंसने की आवाज़ आई। हंसता भी है? जहांगीर ने छोटू से कहा। खजाना तो मीनार की प्रथम मंजिल पर था। ले लेते और बाहर निकल जाते। परंतु तुम लोग तो उस रास्ते में प्रवेश कर गए जो हमारी इस नगरी की तरफ़ आता है। तुमने यहाँ आना ही था मिन्नू। Mona Chaudhary के माथे पर बल नज़र आने लगे। क्यों? Mona Chaudhary के होंठ खुले। अपनी प्यारी सहेली पीताम्बरी से नहीं मिलोगी? महातांत्रिक का स्वर सुनने को मिला। पीताम्बरी? Mona Chaudhary के चेहरे पर उलझन आ ठहरी। इस वक्त तुम पूरी तरह पूर्व जन्म में प्रवेश कर चुकी हो और पूर्व जन्म की धरती पर मौजूद हो, परंतु तुम्हें पूर्व जन्म की कोई भी बात याद नहीं आई। लेकिन जब तुम इस यान से निकलकर धरती पर पाँव रखोगी तो तुम्हें सब याद आ जाएगा। पूर्व जन्म की यादें ताज़ा होना आरंभ हो जाएँगी। Mona Chaudhary के मस्तिष्क में ढेरों सवाल उठ खड़े हुए। तुम बहुत उलझी उलझी बातें कर रहे हो, Mona Chaudhary बोली। पीताम्बरी कौन है? बोला तो तुम्हारी प्यारी सहेली। इस जगह को पीताम्बरी नगरी क्यों कहते हैं? क्योंकि ये नगरी तुम्हारी सहेली पीताम्बरी की बसाई हुई है। तुम्हें जानकर खुशी होगी कि पीताम्बरी जादू टोनों की मल्लिका है। तंत्र मंत्र से जादू टोनों के आविष्कार करती है। उसके पास अथा शक्तियों का भंडार है। उसमें इतनी शक्ति है कि मुर्दों का ब्याह कराकर उनसे बच्चे पैदा कराती है। उसके तांत्रिक शिष्य दिन रात उसके इशारे पर जादू टोनों के आविष्कारों पर लगे रहते हैं। मंत्रों का खेल होता है इस धरती पर। यहाँ जो भी होता है वो मैं तुम्हें अपने शब्दों से नहीं बता सकता। इसका एहसास तो तुम्हें स्वयं ही करना होगा। जादू टोनों का आविष्कार करके क्या करते हो? महाजन ने पूछा। तुम्हारी दुनिया में भेज देते हैं। वहाँ हज़ारों लोग पहले से ही मौजूद हैं जिनका संपर्क हमसे बना रहता है। जादू टोनों के आविष्कार उन्हें सौंप देते हैं और वे उन जादू टोनों को तुम्हारी दुनिया में फैला देते हैं। ऐसा क्यों करते हो? पीताम्बरी देवी अपना कर्म करती है, उसे अपना वजूद भी तो सलामत रखना है। इन्हीं सब कामों के लिए तो ये नगरी ज़िंदा है। यही हमारा कर्म है। तुम लोगों की दुनिया में हमारे जादू टोनों के आविष्कार की भारी मांग है। ये तो बुरी बात है। बुरी बात है तो इन बातों का तुम लोग प्रयोग क्यों करते हो? क्यों जादू टोने करने वालों के पास जाते हो? हम तो नहीं जाते किसी जादू टोने वाले के पास। तुम नहीं जाते तो तुम्हारा पड़ोसी जाता होगा। हम तभी काम करते हैं जब काम की मांग होती है। तुम बुराई को बढ़ावा देते हो और बुराई भी तो अच्छाई का ही रूप है नील सिंह, कहकर महातांत्रिक हंसा। सोचो, बुराई कहाँ से आई? अच्छाई से ही तो निकली है ये बुराई। अगर बुराई ना होती तो अच्छाई का अस्तित्व ही नहीं रहता। अच्छाई ने अपना अस्तित्व बचाए रखने के लिए स्वयं ही बुराई को जन्म दिया और पैर फैलाने का मौका दिया। बुराई जितनी फैलेगी, अच्छाई उतनी ही पनपेगी। बकवास कर रहे हो तुम, महाजन ने तीखे स्वर में कहा। सोचो नील सिंह, महातांत्रिक का स्वर गंभीर हुआ। अगर बुराई समाप्त हो जाए तो अच्छाई का क्या होगा? महाजन के चेहरे पर सख्ती छाई हुई थी। मैं बताता हूँ। महातांत्रिक का स्वर पुनः सुनाई दिया।
बुराई नहीं रहेगी तो अच्छाई का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। सब तरफ़ अच्छा ही अच्छा दिखेगा। ऐसे में अच्छाई से हर कोई तंग आ जाएगा। इसी तरह अगर एक तरफ़ बुराई बुराई नज़र आए तो बुराई से भी तुम्हारी दुनिया के लोग तंग आ जाएँगे। यानी कि अच्छाई और बुराई दोनों का ही होना महत्वपूर्ण है। बात तो पते की कर रहा है। जहांगीर बड़बड़ा उठा। क्या बोला? छोटू ने उसे देखा। जो बोल रहा है, पहले उसे सुन और समझ। महातांत्रिक का सर पुनः कानों में पड़ा। हम तो अपना कर्म करते हैं। तुम्हें यह जानकर हैरानी होगी कि अच्छाई से हमारे संबंध दोस्ताना है। अक्सर अच्छाई वाले हमसे संपर्क करते हैं, बातें करते हैं और ऐसे रास्ते भी बता देते हैं जिससे कि बुराई की लहर और तेज हो सकती है। या फिर कुछ लोग हैं जो कि अच्छाई के भी संपर्क में रहते हैं और बुराई के भी। वो हमें आकर बता देती कि अच्छाई ये कर रही है और तुम ये कर रहे हो। तुम कहते हो कि ये बुराई है, अच्छाई हमें बुरा नहीं कहती। हमारे दम पर तो अच्छाई का वजूद कायम है। तुम अपनी बातों से मुझे बहला नहीं सकते महातांत्रिक। मेरे सच को तुम बहलाना ना कहो। जो इंसान सच्चा होता है, मरने के बाद अच्छाई उसे अपने खेमे में ले लेती है। उसी तरह जो इंसान बुरा होता है, उसकी मौत के बाद उसके अंश को हम थाम लेते हैं और उसे दोबारा तुम्हारी दुनिया में जन्म दिला देते हैं, ताकि बड़ा होकर पुनः वो हमारी बुराइयों का आगाज़ करे। मगर बुराई और अच्छाई दोनों ही खत्म हो जाएँ तो? Mona Chaudhary बोली, बेवकूफ़ों वाली बात मत, बातें मत करो मिन्नू, ये संभव ही नहीं। जब तक ये दुनिया है, बुराई और अच्छाई कायम रहेगी, ये कभी ख़त्म नहीं हो सकती। इंसान इन चीज़ों के बिना अधूरा है। हर बुरे से बुरे इंसान के भीतर अच्छाई भी छिपी होती है और इसी तरह हर अच्छे से अच्छे इंसान के भीतर बुराई छुपी होती है। अच्छाई और बुराई का वजूद हर जगह पर है। देखना तो ये होता है कि कौन किस चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल करता है। हम जो कर्म करते हैं, इसके बिना तुम्हारी दुनिया अधूरी है, क्योंकि हर इंसान के एक हाथ में अच्छाई है और दूसरे हाथ में बुराई। मौका देखकर वो अच्छाई बुराई का इस्तेमाल कर लेता है। तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारी बात पर विश्वास करूँ? महाजन कड़वे सर में बोला, मत करो, लेकिन तुम्हारी दुनिया में आज के वक्त में लोग बुराई का दिल खोलकर इस्तेमाल करते हैं। किसी को धोखा देना, झूठ बोलना, फरेब करना, चोरी डकैती, लूटपाट करना, जान ले लेना, क्या नहीं होता? तुम अपनी ही कहो। मैं? हाँ क्या नहीं करते तुम? लोगों की जान लेते हो, झूठ बोलते हो, पैसों के लिए जो हो सके वो करते हो और जो भले के काम करता हूँ वो तो मैं नज़र नहीं आता। महाजन के होठों से निकला। वो भी पता है, लेकिन तुम पहले बुराई से पैसा इकट्ठा करते हो और उसमें से गरीबों को बांट देते हो। यानी कि तुम्हारे भी एक हाथ में अच्छाई और दूसरे में बुराई है। यही तो कहना चाहता हूँ मैं कि हमारे बिना तुम्हारी दुनिया अधूरी है। बढ़िया बात कही, जहांगीर ने गहरी सांस ली। तू तारीफ़ कर रहा है? छोटू बोला। बात जची तो तारीफ़ क्यों नहीं करूँगा? मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ मातांत्रिक। मैं तुम पर ज़ोर भी नहीं दूँगा कि तुम मेरी बात मानो। मैं तो कठोर सच को तुम्हारे सामने रख रहा हूँ कि हम बुरे नहीं, नफरत के योग्य नहीं, बल्कि हम तो वो हैं जिसके बिना अच्छाई का वजूद खत्म हो जाएगा। हम ही तो सब कुछ है, हम नहीं तो कुछ भी नहीं। नीरस हो जाएगी बुराई के बिना तुम्हारी दुनिया।
एक बार, सिर्फ़ एक बार बिना बुराई वाली दुनिया की कल्पना तो करके देखो। चंद पलों में ही तुम काँप कर अपनी सोचें रोक दोगे, क्योंकि बुराई के बिना तुम लोगों की दुनिया तबाह हो जाएगी। भोजन में हर रोज़ अलग अलग तरह के व्यंजन खाए जाते हैं। एक ही तरह का व्यंजन रोज़ रोज़ खाने को मिले तो भूख लगने पर भी खाने का मन नहीं होता। इसी तरह अच्छाई नाम का व्यंजन जब तुम्हें हर तरफ़ नज़र आएगा तो जीवन बेमानी सा लगने लगेगा। इच्छाएँ खत्म होने लगेंगी, चाहतें फीकी पड़ जाएँगी। खुशी कहीं भी नहीं मिलेगी क्योंकि अच्छाई में बुराई नाम का रस जो नहीं रहा। बुराई वो रंग है जिसका हर चीज़ में थोड़ा थोड़ा समावेश होना ज़रूरी है, तभी तो ज़िंदगी चटपटी हो जाएगी। अच्छाई से भरा सादा खाना ज़िंदगी भर नहीं खाया जा सकता। तुम तो सच में बहुत बड़े ज्ञानी हो, जहांगीर कह उठा। मैंने सच ही तुमसे कहा है। मैंने कब कहा कि झूठ कहा है? तुम बुराई हो फिर भी तुमने सच कहा। मैं तुम्हारी बात से सहमत हूँ। महाजन ने कठोर नज़रों से जहांगीर को देखा। मैंने कुछ गलत कह दिया क्या? जहांगीर ने महाजन से कहा। बेशक मैं बुराई का इस्तेमाल करता हूँ, लेकिन मेरे संस्कार ऐसे हैं कि मैं बुराई की हाँ में हाँ नहीं मिला सकता। मर्ज़ी तुम्हारी, लेकिन मैं तो महातांत्रिक की बात का कायल हो। तभी उड़न तश्री के ऊपर का प्रवेश द्वार खुलने लगा। धूप की मोटी सी रेखा भीतर आई। ऊपर आसमान दिखा, साथ ही ठंडी हवा का झोंका महसूस किया। सबकी निगाह उस रास्ते पर टिक चुकी थी। अब हम बाहर निकल सकते हैं, छोटू बोला। Mona Chaudhary, जहांगीर ने Mona Chaudhary से कहा, वो पीताम्बरी जो भी है तुम्हारी सहेली है, वही यहाँ की मालकिन है। मेरे ख्याल में ये बात हमारे लिए अच्छी है, हम सुरक्षित रहेंगे यहाँ। मैं नहीं जानती, Mona Chaudhary ने गंभीर स्वर में कहा। तब तक छोटू उस रास्ते के नीचे पहुंचकर ऊपर देखने लगा था। जहांगीर ने छोटू को ऊपर उठाया तो छोटू ने ऊपर का हिस्सा थामा और बाहर निकलता चला गया। कैसी अजीब जगह है ये, छोटू की आवाज़ उनके कानों में पड़ी। फिर जहांगीर बाहर निकला, उसके बाद महाजन, अंत में बची Mona Chaudhary ने उछाल भरकर बाहर निकलने वाले रास्ते का किनारा थामा और वो भी बाहर निकल गई। उड़न तश्ती के ऊपर खड़े हुए ही उसकी निगाह हर तरफ़ घूमने लगी। खुशगवार मौसम था यहाँ का। उड़न तश्तरी एक छोटे से मैदान में खड़ी थी। वहाँ पर दो और भी उड़न तश्तरियाँ मौजूद थीं। एक तरफ़ एक कमरा बना हुआ था, जिसमें दो आदमी नज़र आ रहे थे। वो कमरा पारदर्शी था, शीशे जैसी किसी चीज़ से बना हुआ था। भीतर से बाहर और बाहर से भीतर देखा जा सकता था। भीतर कई यंत्र लगे होने का एहसास उन्हें यहीं से हो रहा था। मैदान के बाहर हर तरफ़ किनारे किनारे पर पेड़ लगे हुए थे। उन्हीं पेड़ों के बीच में से दो तीन रास्ते स्पष्ट नज़र आ रहे थे। उन रास्तों पर दो दो घोड़ों वाली खूबसूरत बग्घियाँ खड़ी थी। उनमें कोचवान बैठा भी नज़र आ रहा था। वहाँ से देखने पर कुछ दूर बस्ती होने का एहसास हो रहा था। कैसी जगह है ये? छोटू बोला। ये बस्ती से बाहर की जगह है। जैसे हमारे यहाँ एयरपोर्ट एक तरफ़ हटकर खुली जगह में होता है, महाजन ने कहा। वे धीरे धीरे उड़न तश्ती से नीचे उतरने लगे। तभी उस शीशे वाले कमरे में एक आदमी निकलकर उनकी तरफ़ बढ़ा। वो पाँच फीट की लंबाई का व्यक्ति था। उसने सफ़ेद धोती पहन रखी थी। सिर के बालों को पीछे की तरफ़ करके चुटिया बना रखी थी। गठा हुआ जिस्म था उसका। कानों पर हेडफोन जैसा कुछ लगा रखा था। पाँव में चमड़े की चप्पलें पहन रखी थी। अपने हाव भाव से वह हर समय व्यस्त रहने वाला लगा। पास पहुंचकर वो पास पहुँचा वो और मुस्कुराकर हाथ जोड़ते हुए नम्र स्वर में बोला, पीताम्बरी नगरी में आपका स्वागत है। तुम कौन हो? देहपालक नाम है मेरा और उन विमानों का संचालन करना मेरा काम है। उसने नम्र स्वर में कहा, संचालन? Mona Chaudhary के होंठ सिकड़े, कैसे करते हो संचालन? उस कमरे से। इन्हें कब आसमान में पहुंचाना है, कब नीचे उतारना है, किस तरफ़ की दिशा निर्धारित करनी है, ऐसे सब काम मेरे ही हवाले हैं। इस काम में मेरे दो सहायक हैं, उसने पुनः नम्र स्वर में जवाब दिया। हैरान है कि ये उड़न तश्तरी कहाँ और तुम कहाँ, फिर भी इसे कंट्रोल में रखते हो? जहांगीर बोला। जी, इनके भीतर बैठकर इन्हें उड़ा ले जाने का सिस्टम नहीं है? Mona Chaudhary ने पूछा। नहीं, ऐसा करने के लिए शीशे वाले कमरे में पड़ी मशीनरी इस विमान में रखनी पड़ेगी। हमारे यहाँ तो विमान दूसरी तरह के होते हैं। जानता हूँ, लेकिन हमें इस तरह के ही तैयार करने पड़े, क्योंकि उन विमानों को उतारने और उड़ाने के लिए बहुत ज़्यादा जगह चाहिए, जबकि इनके लिए थोड़ी सी जगह ही काफ़ी है, देहपालक ने कहा। खूब, महाजन क्या उठा। देहपालक कुछ कहने लगा कि ठिठका लगा जैसे हेडफोन से उसे कुछ कहा जा रहा हो। वो सुनने के बाद देहपालक चारों को देखता कह उठा, आदेश हुआ है कि अब आपको नगरी की तरफ़ चल देना है, वहाँ आपका इंतज़ार हो रहा है। फिर उसने एक तरफ़ खड़ी बग्घी की तरफ़ इशारा किए, जाइए, आप लोग स्वयं उस बग्घी में विराजमान हो जाइए। बेचारे बिना कुछ कहे आगे बढ़ गए। देहपालक पलट कर कमरे की तरफ़ चला गया। हम पूरी तरह इन पर निर्भर हैं, ये जैसा कहेंगे हमें वैसा ही करना होगा। एक बात अजीब सी लगी, जहांगीर बोला, क्या? महाजन ने उसे देखा। एक तरफ़ तो इनके पास उड़न तश्तरी है, जिसे कि ये विमान कहते हैं। वैसे ये बग्घियों का इस्तेमाल करते हैं, इससे इन्हें आसानी होती होगी। शायद यहाँ के लोग हमारी दुनिया से पिछड़े होकर भी कई मामलों में आगे हैं, Mona Chaudhary ने कहा। जाने किस जगह पर आ पहुँचे हैं, छोटू ने गहरी सांस ली। तभी Mona Chaudhary लड़खड़ाई, उसके सिर में जोरों का दर्द हुआ। दोनों हाथों से Mona Chaudhary ने अपना सिर थाम लिया। बेबी! महाजन फ़ौरन उसकी तरफ़ लपका और उसे थाम लिया। क्या हुआ बेबी? दर्द, सिर में दर्द। Mona Chaudhary क्षीण स्वर में क्या उठी। Mona Chaudhary ने अभी भी दोनों हाथों से सिर को थाम रखा था। फिर वो बैठती चली गई। कोई कुछ ना समझ पाया कि क्या करे। इसी पल Mona Chaudhary के मस्तिष्क में जैसे बिजली की लहर दौड़ती चली गई। कंपन सा हुआ Mona Chaudhary के शरीर में। महाजन ने Mona Chaudhary को थाम रखा था, इसी वजह से कंपन उसके शरीर में भी हुआ। अगले ही पल Mona Chaudhary सामान्य होने लगी। सिर का दर्द गायब हो गया। महाजन की आँखों में अजीब से भाव आ ठहरे थे। Mona Chaudhary खड़ी हुई कि महाजन क्या उठा। बेबी, मुझे याद आ गई पूर्व जन्म की बातें। पीताम्बरी नगरी की, पीताम्बरी नगरी की भी वो। हाँ महाजन, मुझे भी सब कुछ याद आ गया। Mona Chaudhary के चेहरे पर मुस्कान उभरी। पीताम्बरी के साथ खेलना, सारा दिन शरारतबाजी करते रहना, बागों से आमों का तोड़ना, रस्सा खेलना, आँगन में बैठकर गुड्डे गुड़ियों का खेल, आह कितना कुछ करते थे हम। दिन में एक पल भी चैन नहीं लेते थे।
एक बार हमने लाला को पेड़ से बाँध दिया था, महाजन हंसकर कह उठा। जब उसने घर में शिकायत लगाई, हमारी तो घर वालों ने सारी रात हमें सर्दी में खड़े रहने की सज़ा दी थी। तब पीताम्बरी अपने घर से रजाई ले आई और हम मज़े से सो गए थे। सब याद है हमें। हाँ सब याद है। अब पीताम्बरी से मिलेंगे तो कितना अच्छा लगेगा। महाजन की खुशी देखने लायक थी। वे इसी तरह बातें करते जा रहे थे। जहांगीर और छोटू की नज़रें मिली। ये क्या हो रहा है? तेरे को पता होगा, जहांगीर बोला। कहीं ना पूर्व जन्म की याद तो नहीं आ गई, जिसके बारे में महातांत्रिक कह रहा था कि धरती पर पाँव रखने पर याद आ, यही हुआ है। तू सच मानता है इन बातों को की? जो सामने उसे देख और सच मान। क्या तेरे को ये दोनों झूठे लग रहे हैं? लगता तो नहीं। तो देखता रहे, सुनता रहे। दोनों ही अजीब उलझन में फंसे लग रहे थे। वे पुनः बग्गी की तरफ़ बढ़ना शुरू हो गए थे। देवा की याद है तेरे को? बोला महाजन। हाँ मेरी नज़रों में वो सबसे करारा लड़का हुआ करता था। क्या जवानी थी। लंबा कद, खिला हुआ रंग रूप। मुस्कुराता तो दिल में कंपन होने लगता था। मैं तो उसके बारे में ही सोचती रहती थी। बग्गी के पास पहुँचे और भीतर जा बैठे। मूछों वाला तीस बरस का कोचवान था। उसने फ़ौरन बग्गी आगे बढ़ा दी। देवा को पीताम्बरी भी चाहने लगी थी। महाजन गंभीर से कह उठा हाँ जब मुझे पता चला तो पीताम्बरी के लिए मैंने मन मार लिया। बीच से मैं हट गई। लेकिन लेकिन देवा तो तुम दोनों में से किसी को भी नहीं चाहता था। हाँ Mona Chaudhary गहरी सांस लेकर बोली, वो कुछ अजीब सा था, अपने ही कामों में व्यस्त रहता था। कभी साथ में जग्गू तो कभी भंवर सिंह तो कभी त्रिवेणी तो कभी गुलचंद, और भी जाने कितने दोस्त थे उसके। ये सब हमारे बाल यौवन काल की ही बातें हैं। जब और बड़े हुए तो दूसरे कामों में उलझते चले गए वो, बेबी, परसों के बारे में भूल गई? एकाएक महाजन बोला, याद है, उसका ब्याह हो गया था पड़ोस में रहने वाली सितारा से। परसों सितारा को बहुत चाहता था, लेकिन शादी के दिनों के बीच ही उसने पीताम्बरी को देखा और उसके प्यार में पागल हो गया। बुरा किया पारसनाथ ने। Mona Chaudhary ने गहरी सांस ली, मैंने बहुत समझाया लेकिन माना नहीं। इसी तरह उनकी बातें चलती रहीं। बग्गी दौड़ती जा रही थी। कहाँ ले जा रहा है तू हमें? जहांगीर बोला, महल में। महल? कौन सा? देवी पीताम्बरी का। आप लोग उनके मेहमान हैं। ये तेरे को किसने कहा? रंगोली ने। ये कौन है? महल की सबसे खास नौकरानी। उसी की देखरेख में महल के काम होते हैं। अच्छा जहांगीर ने सिर हिलाया। मुझे नहीं मालूम था कि रंगीली, तेरा नाम क्या है? छोटू ने पूछा। राजा, तेरी माँ का नाम? चुप कर, हमने कौन सा रिश्ता तय करना है? जहांगीर कह उठा, बेकार की बात मत किया कर। राजा हंसकर बोला, रिश्ता हो भी नहीं सकता। क्यों? मेरा ब्याह हो चुका है, चार बच्चे हैं मेरे। अच्छा हुआ, रिश्ते के लिए हमारे भरोसे रहता तो तेरे काम तेरे काम कभी नहीं बनना था। जहांगीर बोला, एक बात तो बता, क्या रंगीली का रिश्ता हो गया? चुप कर, छोटू ने मुँह बनाकर कहा, मुँह बंद रखा कर, लार गिरती रहती है। तेरे को क्या दिक्कत है? जहांगीर ने खा जाने वाली नज़रों से उसे देखा। उसका नाम रंगीली है, वो तो अस्सी बरस की बुढ़िया है। छोटे, छोट, छोटू क्या उठा, देखा है तूने उसे?
मुझे सब पता है, जो महल की देखभाल में सबसे बड़ी हो, वो अस्सी बरस से कम क्या होगी? राजा हंस पड़ा। तू फिर हंसा? आपकी बात पर रंगीली की उम्र तो बाईस बरस है। बाईस बरस? हाँ। तेरे को कैसे पता? कल ही मुझे बता रही थी रंगीली। तेरे को क्यों बता रही थी? यूँ ही, अपनी उम्र तो वो सबको बताती रहती है। राजा ने बग्गी दौड़ाते हुए कहा। क्यों? उसे अच्छा लगता होगा अपनी उम्र बताने में, राजा ने कहा। सुन लिया, छोटू बोला था। रंगीली के बारे में अब बात मत करना। क्यों? तेरा मुँह खोलना आम बात है, लार गिरती है। पीताम्बरी ने देख लिया तो गर्दन काट देगी तेरी। मैं तो यूँ ही, अब यूँ ही यूँ ही ना कर, बंदा बन जा, ये शहर नहीं है। जहांगीर ने बुरा सा मुँह बनाया। कितनी दूर है महल? छोटू ने पूछा। पास ही है, थोड़ी देर में पहुँच जाएँगे। Mona Chaudhary और महाजन बातों में व्यस्त थे। बग्गी इस वक्त ऊँचे रास्ते से जा रही थी। उन्हें एक तरफ़ पीताम्बरी नगरी बसी दिखाई दी और दूसरी तरफ़ काफ़ी बड़ा महल। नगरी के मकान छोटे छोटे और ढेर सारे बने नज़र आ रहे थे। काफ़ी बड़ी आबादी थी वहाँ। दूसरी तरफ़ महल लाल से पत्थरों का बना हुआ था, शानदार और काफ़ी बड़ा महल लग रहा था वो। बग्गी महल जाने वाले रास्ते की तरफ़ मुड़ रही थी। मुझे तो विश्वास नहीं होता कि पीताम्बरी इतने बड़े महल में रहती है, महाजन बोला। वो अब देवी पीताम्बरी है, नगरी की मालकिन। वक्त के साथ बहुत कुछ बदल चुका है, Mona Chaudhary बोली। हम लोग नया जन्म ले चुके हैं और वो उसी जन्म में रह रही है। महाजन ने Mona Chaudhary को देखा। कितनी अजीब बात है कि पीताम्बरी अभी वही जन्म जी रही है। इसमें कुछ भी अजीब नहीं है। इतनी लंबी ज़िंदगी बिता लेने पर भी वो बूढ़ी नहीं हुई होगी। इसकी वजह है क्या? पहले जन्म के लोगों के पास बेहद खास विद्याएँ हैं। उन विद्याओं के दम पर उन दवाओं का सेवन करके वे उम्र के शरीर पर होने वाले असर को रोक देते हैं। मात्र एक के लिए नहीं, पूरे के पूरे गाँव की उम्र भी वहीं रोक ली जाती है। पहले के लोगों ने विद्याओं के लिए बहुत पढ़ाइयाँ की, मेहनत की। पढ़ाई तो अब भी है, लेकिन दूसरी तरीके की। महाजन एकाएक गंभीर नज़र आने लगा। पीताम्बरी से तुम किस रिश्ते से मिलोगी बेबी? महाजन ने पूछा। वो मेरी सहेली है, मेरी प्रिय सहेली, लेकिन आज वो बुराई की मल्लिका है। होगी, लेकिन मेरी नज़रों में वो मेरी पुरानी खास सहेली है। उसकी अच्छाई या बुराई से मुझे कुछ नहीं लेना देना। ये तो गलत है, तुम्हें उसकी बुराई को याद। महाजन, Mona Chaudhary की आवाज़ में तीखे भाव आ गए। तुम मेरे और पीताम्बरी के, तुम्हें मेरे और पीताम्बरी के मामले में नहीं आना चाहिए। तुम उसके बारे में जो भी विचार रखो, लेकिन मेरे विचारों को बदलने की चेष्टा मत करो। महाजन गहरी सांस लेकर बोला, बुराई की मल्लिका तुम्हारी सहेली हो सकती है बेबी, मेरी नहीं। Mona Chaudhary ने महाजन को देखा और उकड़े स्वर में बोली, तुम उसे परेशान नहीं करोगे महाजन। वाह बेबी, इस धरती पर पाँव रखते ही पीताम्बरी का रंग तुम पर चढ़ गया। महाजन, Mona Chaudhary का सर कठोर हो गया। ओके ओके, महाजन ने बात खत्म करने के लहजे में कहा। Mona Chaudhary ने दूसरी तरफ़ मुँह फेर लिया। महाजन ने Mona Chaudhary को देखा, फिर वो भी दूसरी तरफ़ देखने लगा। Mona Chaudhary के बदले रूप ने उसे सतर्क कर दिया था। वो पीताम्बरी के खिलाफ कुछ भी सुनना नहीं चाहती थी, जबकि महाजन की नज़रों में पीताम्बरी बुराई की मल्लिका थी। जाने अब कैसा वक्त आने वाला है, महाजन यही सोचे जा रहा था।
राजा, तू तो कहता था कि महल पास ही है, छोटू क्या उठा। पास ही तो है, वो सामने मोड़ देख रहे हो? छोटू ने आने वाले मोड़ को देखा, फिर बोला हाँ वहाँ से मुड़ते ही तुम्हें सामने महल दिखाई देने लगेगा। लाल पत्थरों का बहुत बड़ा एक मंजिला महल था। आयताकार बना हुआ था। महल की ऊपरी दीवारों पर काले झंडे कतार में लगे लहरा रहे थे। छत पर सामने वाले हिस्से पर बहुत बड़ा गुंबद बना हुआ था। गुंबद पर भी काले रंग का झंडा लगा रखा था। महल के सामने वाली सड़क वीरान सी नज़र आ रही थी। महल की चार दीवारी में 200 फीट चौड़े लोहे का विशाल काला गेट लगा रखा था, जिस पर दो दरबान भाला लिए खड़े पहरा दे रहे थे। उनके सिर पर कलगी वाली पगड़ी थी। बग्गी महल के गेट के सामने जाकर ठहर गई। कमाल है, जहांगीर कह उठा। Mona Chaudhary तो पीताम्बरी की सहेली है। देहपालक बता रहा था कि हमारे स्वागत की तैयारियाँ हो रही हैं यहाँ, लेकिन इधर इधर तो कोई भी नहीं। बैंड बाजे कुछ भी नहीं, छोटू क्या उठा। तभी दरबारों ने गेट खोल दिया। धीरे धीरे बग्गी आगे बढ़ती भीतर प्रवेश कर गई। भीतर का नज़ारा बहुत खूबसूरत था। गेट से भीतर एक तरफ़ तो मखमली घास का खाली मैदान नज़र आ रहा था, दूसरी तरफ़ ढेर सारे तरह तरह के फूल लगे हुए थे। छोटी छोटी क्यारियाँ, उन पर लहलाते फूल, दूर तक यही नज़ारा। अधिकतर फूलों का रंग काला था। तीस फीट चौड़ा रास्ता गेट से महल के मुख्य द्वार तक जा रहा था। बग्गी अब चलने वाले अंदाज में आगे बढ़ रही थी। महल के दरवाजे पर कुछ युवतियाँ खड़ी हैं, महाजन बोला। सबने उधर देखा। तीन युवतियाँ खड़ी नज़र आईं, जो कि स्पष्ट नहीं थी। बग्गी धीरे धीरे आगे बढ़ी जा रही थी। यहाँ तो स्वागत के लिए कुछ भी नहीं है, छोटू बोला। इधर ऐसे ही स्वागत होता होगा, जहांगीर ने कहा। कैसा? जैसा हो रहा है। ऐसा स्वागत तो हमारा हर जगह ही होता है, छोटू ने गहरी सांस लेकर कहा। Mona Chaudhary की निगाह महल के प्रवेश द्वार पर खड़ी युवतियों पर जमी थी। दो युवतियों ने पीले रंग का लहंगा चोली पहन रखा था और एक ने नीले रंग का, आसमानी शोक रंग का। बग्गी पास पहुँचती जा रही थी। वो तीनों युवतियाँ ही खूबसूरत थी। नीले लहंगे चोली वाली युवती कुछ हटके लग रही थी। छोटू हम्म इनमें रंगीली है, फिर रंगीली। बात ही कर रहा हूँ, तुम तो मुँह बंद रख, लार गिर पड़ेगी। जलता है तू मेरे से। तेरे से ज़्यादा मैं जवान हूँ, फिर क्यों चलूँगा? कौन जवान है ये तो अंदर की बात है, अपने मुँह से अपने जवान होने का बखान न कर। तभी महाजन ने टोका, चुप रहो तुम दोनों। महाजन भाई, जहांगीर बोला, क्या ख्याल है तुम्हारा कि खजाना महल के भीतर हो सकता है? मालूम नहीं। महाजन की निगाह ध्यान उन युवतियों पर था। मैं बताऊँ? छोटू उसके कान में फुसफुसाया, बता, महल में पक्का खजाना हो सकता है, फिर तो हम ढूंढ निकालेंगे। जहांगीर ने मुस्कुराकर छोटू को देखा। बग्गी महल के दरवाजे के ठीक सामने जाकर रुक गई। वहाँ से तीस चालीस सीढ़ियाँ महल के दरवाजे तक जा रही थी। Mona Chaudhary बग्गी से नीचे उतर आई। राजा भाई, छोटू ने पूछा, यही है महल? जी। दिखता नहीं क्या? जहांगीर ने मुँह बनाकर कहा। इनमें पीताम्बरी कौन है? महाजन ने पूछा। कोई भी नहीं, राजा ने कहा। ओह, वो तैयार हो रही होगी, चेहरे की सजावट कर रही होगी, आती होगी, जहांगीर कह उठा। महाजन भी बग्गी से नीचे उतर आया। यहाँ बैठा क्या कर रहा है? छोटू नीचे उतरता क्या उठा? बाहर आजा। जहांगीर भी बग्गी से नीचे आ गया। तभी राजा ने बग्गी आगे बढ़ा दी। Mona Chaudhary, महाजन, जहांगीर और छोटू की निगाह उन तीनों युवतियों पर थी। तीनों युवतियाँ अब सीढ़ियाँ तय करके नीचे आना शुरू हो गई थी।
बीच में नीले लहंगे चोले वाली युवती थी। उसके दाएँ बाएँ रहकर एक सीढ़ी पीछे बाकी दोनों युवतियाँ थीं। उन दोनों के हाथों में फूलों की पंखुड़ियों से भरे थाल थे, जबकि नीले कपड़े वाली युवती खाली हाथ थी। तीनों युवतियों के चेहरे पर अपनेपन की मुस्कान थी। इससे पहले कि वो पास आती, Mona Chaudhary एकाएक मुस्कुराकर नीले कपड़े वाली युवती से बोली, तू रंगीली है ना, बेबे की पोती, पीताम्बरी की पड़ोसन, जो कि हर समय दीदी दीदी कह के पीताम्बरी के पीछे भागती थी। नीले लहंगे नीले लहंगे चोली में रंगीली खिलखिलाकर हंस पड़ी। वाह मिन्नू, तू तो पहचान गई मेरे को। क्यों ना पहचानूँगी? Mona Chaudhary खुलकर मुस्कुराई। वे तीनों पास आ गई। युवतियों ने उठा रखे थालों में गुलाब की काली पंखुड़ियों का ढेर लगा रखा लगा रखा था। रंगीली ने दोनों हाथों से पंखुड़ियों को मुट्ठियों में भर भर कर उन चारों पर फेंका। वातावरण गुलाब की महक से भर उठा। स्वागत हो रहा है? Mona Chaudhary मुस्कुराई। बहुत देर बाद जो मिली हो, रंगीली हँसी। पीताम्बरी देवी की तरफ़ से तुम्हारा स्वागत है मिन्नू। अब तू इतनी बड़ी हो गई कि हमारा स्वागत करने लगे। महाजन मुस्कुरा पड़ा। नील सिंह? रंगीली ने शोक स्वर में कहा, तू बड़ा हो गया तो क्या मैं बड़ी ना होंगी? महाजन हौले से मुस्कुराया। जानता है मेरी उम्र क्या है? बाईस। जहांगीर फ़ौरन कह उठा, हाय राम! रंगीली मुँह पर हाथ रखकर कह उठी, तेरे को कैसे पता? पता है, जहांगीर ने सिर हिलाकर कहा, मुँह बंद कर लार गिर जाएगी। छोटू ने जहांगीर को घूरा। क्यों नील सिंह, ये कौन है? रंगी, रंगीली ने पूछा। जहांगीर नाम है मेरा, शादी नहीं की अभी तक। चुप कर, छोटू बोला, तेरे से शादी के बारे में उसने नहीं पूछा। रंगीली हँसी, बोली, ये तो बहुत दिलचस्प लोग हैं। मेरा नाम छोटू है, तुमने सुना होगा। मैंने तो नहीं सुना। अभी अभी सुना तो है, रंगीली ने महाजन से पूछा। ये लोग हैं कौन? मेरी पहचान वाले हैं। यार है महाजन के, जहांगीर मुस्कुराकर बोला। धीरे धीरे ये तुम्हें हमारे बारे में बताएगा, पक्के यार है। खुशी हुई तुम लोगों से मिलकर, रंगीली बोली। साथ ही वो फूलों की पंखुड़ियों की मुट्ठियाँ उन पर फेंके जा रही थी। तभी Mona Chaudhary कह उठी, पीताम्बरी कहाँ है? उसे काम से जाना पड़ा कुछ पहले ही। उसके बड़ों का अचानक ही बुलावा आ गया था, वरना तुम लोगों के स्वागत के लिए वो तैयार बैठी थी। उसका वहाँ जाना ज़रूरी था। ऐसे में देवी पीताम्बरी ने स्वागत का काम मुझे सौंप दिया। लेकिन निराश होने की ज़रूरत नहीं, देवी पीताम्बरी कभी भी लौट सकती है। उसके बड़े कहाँ रहते हैं? उनकी अपनी दुनिया है। कहाँ? इसका ज्ञान अगर मुझे होता तो अभी मैं बता नहीं सकती, रंगीली ने मुस्कुराकर कहा। Mona Chaudhary सिर हिलाकर रह गई। आओ भीतर चलते हैं। सफ़र में थकान हो ही जाती है। तुम सब कुछ आराम कर लो, फिर बातें होंगी। वे सब सीढ़ियाँ चढ़ते ऊपर चढ़ने लगे। बहुत ही साधारण स्वागत किया गया, छोटू बोला। स्वागत को क्या देखना, स्वागत करने वाले अच्छे होने चाहिए। रंगीली बाईस की है, जहांगीर मुस्कुराया। फिर मुँह खोला, लार गिरेगी। तेरे को क्या तकलीफ़ होती है? तू मेरी लार के पीछे क्यों पड़ा हुआ है? जहांगीर झल्लाया। तेरा ध्यान रखता हूँ। क्या? कि तू गलत रास्ते पर ना चले।
रंगीली की उम्र बाईस की हो गई है तो ये मेरे लिए गलत रास्ता है? हाँ तू उसके प्यार में पड़कर अपना सब कुछ खो देगा। जब होश आएगा तो खो दूँगा। मेरे पास है ही क्या जो खो दूँगा? वही तो कह रहा हूँ कि तेरे पास खोने को कुछ नहीं है, जैसे पानी की उम्मीद में रंगीली तेरे गले में बाहें डाल दे। यही वजह है कि तेरे को बार बार तेरी उम्र का एहसास कराता हूँ कि तू उम्र का एहसास? मेरी उम्र को क्या हुआ? जहांगीर अजीब से स्वर में कह उठा, तू मेरे से बड़ा है तो मैं तेरे से छोटा हूँ तो क्या हो गया? गला फाड़ा जहांगीर ने। सब्र से काम ले, प्यार मोहब्बत में ये सब तो होता ही है। रास्तों में रुकावट डालने वाले बहुत आ जाते हैं। मैं तो तेरा इम्तिहान ले रहा था। अभी तेरे को प्यार की डगर में कई रास्ते तय करने तू ज़्यादा इम्तिहान न लिया कर। ठीक है, नहीं लेता। जहांगीर फ़ौरन ही कह उठा, नीले लहंगे चोली में रंगीली कितनी अच्छी लगती है। फिर फिर मुँह खोला, लार गिर, चुप कर, जहांगीर गुस्से से दहाड़ा। महाजन ने पीछे मुड़कर दोनों को देखा, क्या हो रहा है? कुछ नहीं, जहांगीर ने मुस्कुराने की चेष्टा की। उन्होंने महल के भीतर प्रवेश किया। बहुत विशाल हॉल नुमा रूम था महल का। फर्श पर संगमरमर बिछा हुआ था। काला सफ़ेद डिज़ाइन था संगमरमर में, जो कि शीशे की तरह चमक रहा था। बहुत आगे हॉल के बीचों बीच मखमली कालीन बिछा था और वहाँ कुर्सियाँ और टेबल सजा रखी थी। यह मेहमानों के लिए महल की बैठक थी। बीस पच्चीस लोग एक बार में बैठ सकते थे उधर। छत पर बहुत बड़ा और घना फानूस लटक रहा था। छत पर खूबसूरत नक्काशी की गई थी और वहाँ के खानों को कई रंगों से भरा हुआ था। जब फानूस की रोशनी होती तो छत के रंग बिरंगे रंग बहुत ही मोहक अंदाज में चमक उठते थे। वहाँ की दीवारें खाली थीं। दीवारों पर कोई डिज़ाइन या पेंटिंग्स नहीं थी। लाल पत्थर की साधारण दीवारें थीं। सजावट के तौर पर हॉल में कुछ अजीब ही चीज़ों के पुतले रखे हुए थे। कई जगह तो मानवीय हड्डियों के ढांचे पड़े थे जो कि एक निगाह में देखने पर भयावह से लगते। कुत्तों के कंकाल भी शो के लिए इधर उधर सजा रखे थे। चंद शीशे के जारों में छोटे छोटे कई रंगों वाले कीड़े नज़र आ रहे थे, जो कि भीतर ही भीतर उड़ रहे थे, परंतु जार खुला होने पर भी वे उड़कर बाहर नहीं आ पा रहे थे। अजीब चीज़ें थीं, अजीब शौक था। रंगीली ने मुस्कुराकर Mona Chaudhary को देखा। मिन्नो, अगर पीताम्बरी इस वक्त यहाँ मौजूद होती तो जश्न ऐसा लगता, रंगीली कह उठी। Mona Chaudhary मुस्कुराई। दुखी होने की कोई ज़रूरत नहीं, जहांगीर दांत फाड़े बोला। तुम्हारे सामने होने पर तो मुझे इस वक्त भी जश्न जैसा लग रहा है। अच्छी बातें करते हो, रंगीली जहांगीर को देखकर मुस्कुराई। जहांगीर दांत फाड़कर हंसा। मुँह बंद रख, लार गिरेगी। जहांगीर ने फ़ौरन मुँह बंद किया और छोटू को घूरा। नहीं मानेगा तू? मैं तो माना हुआ, तू नहीं मान रहा। तभी रंगीली कह उठी, आओ मैं तुम सबको कमरे दिखा दूँ। कहने के साथ ही उसने कोने में खड़ी ऊपर जाती सीढ़ियों की तरफ़ इशारा किया और उसकी तरफ़ बढ़ गई। बाकी सब भी उसके पीछे चल पड़े। रंगीली के साथ की दोनों युवतियाँ भी। कैसे रहना पसंद करेंगे आप लोग? एक साथ या अलग अलग सीढ़ियाँ चढ़ती रंगीली कह उठी।
अलग अलग रहेंगे, Mona Chaudhary कह उठी। मैंने सब इंतज़ाम कर रखा है। रंगीली ने सीढ़ियाँ चढ़ते हुए पीछे की तरफ़ गर्दन घुमाई। तभी छोटू बोला, मैं और जहांगीर इकट्ठे रहेंगे। नहीं, जहांगीर फ़ौरन बोला, हम अलग अलग ही रहेंगे। क्यों? छोटू ने उसे देखा। तू मुँह बंद रखने को बहुत कहता है। वो तो लार के लिए, मुँह खोलूँगा तो लार गिरेगी नहीं, जहांगीर उखड़ा। तेरी लार नहीं गिरती तो? मैं लार को संभाल कर रखता हूँ। तेरी तू जाने, मैं तेरे साथ नहीं रहूँगा। तभी रंगीली मुस्कुरा कर बोली, चिंता मत कीजिए, सबको अलग अलग कमरा ही दिया जाएगा। सीढ़ियाँ तय करके वे सब पहली मंजिल की गैलरी में पहुँच, पहुँचे और आगे बढ़े। आगे कमरों की कतारें थीं। कमरों के बीच में दो चार फीट का रास्ता पीछे की तरफ़ जा रहा था। उसके बारे में रंगीली ने बताया, इस रास्ते के उस पार भी कमरे हैं, वो बाग की तरफ़ खुलते हैं। वहाँ से खूबसूरत बाग का दृश्य नज़र आता है। मुझे उसी तरफ़ का कमरा देना, महाजन ने कहा। ज़रूर। फिर रंगीली ने Mona Chaudhary, छोटू और जहांगीर को गैलरी की तरफ़ वाले कमरे दिए। महाजन ने बीच में से निकलते रास्ते के उस पार का कमरा लिया जो कि बाग की तरफ़ खुलता था। वहाँ से महल का प्रवेश गेट और आसपास का नज़ारा स्पष्ट नज़र आता था। स्नान के लिए गौरी और चंपा आपको सुगंधित पानी के तालाब पर ले जाएँगे, जो महल के ही एक हिस्से में बना हुआ है। किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो इनसे कह दीजिए, ये आपके दरवाजे के बाहर खड़ी रहेंगी। और तुम? जहांगीर कह उठा। मैं तो हुई आपकी सेवा के लिए, रंगीली मुस्कुराई, फिर चंपा से बोली, हुस्ना और नाजिया को भी बुला लो, तुम दोनों की संख्या कम रहेगी इनकी सेवा के लिए। ठीक है रंगीली। चंपा ने अपना खूबसूरत चेहरा हिलाया। रंगीली सबको देखते कह उठी, मैं आप लोगों के खाने का इंतज़ाम करती हूँ, जब भी आप चाहेंगे खाना तैयार मिलेगा, कहकर रंगीली चली गई। चंपा ने गौरी से कहा, मैं हुस्ना और नाजिया को बुलाकर लाती हूँ, वो चली गई। महाजन ने Mona Chaudhary को देखा, ये महल कम और मातम का एहसास यहाँ ज़्यादा हो रहा है, महाजन ने कहा। यहाँ हमें यूँ ही लग रहा हो, शायद हमें यूँ ही लग रहा हो, Mona Chaudhary बोली, मुझे यहाँ कुछ अच्छा नहीं लग रहा। Mona Chaudhary ने महाजन को देखा, फिर गौरी से कह उठा, मुझे नहाना है। चलिए, गौरी ने कहकर महाजन को देखा, चंपा, हुस्ना और नाजिया अभी आ रही हैं, अपनी ज़रूरत उन्हें कह दीजिएगा। और हम हम किसे कहें? छोटू कह उठा। आप भी उनसे ही कहिए, गौरी मुस्कुराई, वो हर तरह से सेवा करेंगी। सच? जहांगीर का मुँह बड़ा सा खुल गया। छोटू जहांगीर को घूरने लगा। जहांगीर की निगाह छोटू पर पड़ी तो उसने फ़ौरन मुँह बंद कर लिया। गुलाब की महक थी उस तालाब के पानी में। यकीनन उसमें भारी मात्रा में गुलाब जल डाला हुआ था। बहुत ही स्वच्छ पानी था। तालाब का तल स्पष्ट चमकता हुआ नज़र आ रहा था। सत्तर फीट चौड़ा इतना ही लंबा था वो तालाब। ठंडा पानी मन को बहुत अच्छा लग रहा था। चंपा तालाब के बाहर खड़ी थी। Mona Chaudhary दस मिनट तक उस पानी का आनंद लेती रही, फिर बाहर निकली। उसके शरीर पर कोई भी कपड़ा नहीं था। ऐसे में एक एक नक्श उसके शरीर शरीर का देखने लायक था। चंपा ने नीचे रखा छोटा सा बर्तन उठाया और Mona Chaudhary के पास आ गई।
आपका शरीर बहुत अच्छा है, ठीक देवी पीताम्बरी की तरह, चंपा बोली। Mona Chaudhary मुस्कुराई। चंपा के एक हाथ में बर्तन था और दूसरे हाथ से बर्तन में पड़ा लेप निकालकर उसके शरीर के हर हिस्से पर मलने लगी। वो लेप चिकना और चंदन की खुशबू से युक्त था। शरीर को ठंडा सा आराम दे रहा था। इन सब क्रियाओं से Mona Chaudhary को बहुत आराम महसूस हो रहा था। Mona Chaudhary की निगाह हर तरफ़ घूमने लगी। जालीदार दीवारें थी तालाब के हर तरफ़, झरोखे बने हुए थे। एक तरफ़ भीतर आने जाने के लिए खाली जगह छोड़ रखी थी। झरोखों के पार हरियाली और बाग जैसा नज़ारा था। एकाएक ही Mona Chaudhary की निगाह बाईं तरफ़ वाले झरोखे पर जा टिकी। अगले ही पल उसकी आँखें सुकड़ी। कोई वहाँ खड़ा था, उसे देख रहा था, परंतु उसे देखते पाकर वो पलटकर बेआवाज सा भाग खड़ा हुआ। Mona Chaudhary ठगी सी रह गई। चंपा उसके शरीर पर लेप लगाने में व्यस्त थी। उस झरोखे से कोई हमें देख रहा था, Mona Chaudhary कह उठी। चंपा ने गर्दन घुमाई, बाईं तरफ़ वाले झरोखे को देखा, फिर मुस्कुराकर कह उठी, आपको वहम हुआ है, यहाँ हमारे अलावा कोई दूसरा नहीं है। मैंने उसे देखा था। Mona Chaudhary के होंठों से पुनः निकला, आपको भ्रम हुआ है। चंपा मुस्कुरा कर कह उठी। Mona Chaudhary का चेहरा सख्त सा उठा। स्पष्ट सा देखा था Mona Chaudhary ने उस व्यक्ति को। वो काला और लंबा चौड़ा व्यक्ति लगा था। महल में और कौन कौन है? Mona Chaudhary ने पूछा। बहुत लोग हैं, खाना बनाने वाले हैं, सफ़ाई करने वाले हैं, देवी पीताम्बरी के सेवक हैं, सलाहकार हैं, लेकिन मुझे तो कोई नज़र नहीं आ रहा। देवी पीताम्बरी के ना होने की वजह से ये शांति है। उनके आते ही यहाँ चहल पहल शुरू हो जाएगी। इस वक्त सब महल में अपने कामों में व्यस्त हैं। खाना बनाने वाले रसोई घर में, सफ़ाई वाले अपना काम निपटा चुके हैं। मैं महल देखना चाहती हूँ, दिखा सकती हूँ मुझे? क्यों नहीं? देवी पीताम्बरी की तरफ़ से हमें इस बात का हुक्म मिल चुका है कि आप लोगों की हर इच्छा पूरी की जाए। लेप लगाने के बाद चंपा देर तक हाथों को उसके शरीर पर मलती रही। फिर Mona Chaudhary पुनः तालाब में उतर गई। नहाने के बाद चंपा ने उसे जो गाउन पहनाया वो रेशम का था, काला रेशम। हाथ रखो तो फिसलता चला जाए। उस गाउन को पहनने के बाद Mona Chaudhary और भी निखर गई थी। ये देवी पीताम्बरी का गाउन है, चंपा बोली। तुमने मुझे उसका गाउन पहना? उनका ही हुक्म था कि उनके कपड़े मिन्नों को पहनने को दे दिए जाएँ। ओ, Mona Chaudhary मुस्कुराई। आइए मेरे साथ चलिए, मैं आपको उस कमरे में ले चलती हूँ जहाँ देवी पीताम्बरी के कपड़े मौजूद हैं। जो भी आपको ठीक लगे आप वो पहन लीजिएगा। आइए, चंपा ने कहा। Mona Chaudhary और चंपा महल की प्रथम मंजिल पर बने एक कमरे में पहुँची। का, कमरा काफ़ी बड़ा था। लकड़ी की बड़ी बड़ी दस अलमारियाँ वहाँ मौजूद थी। उनमें कपड़े रखे हुए थे। उसके अलावा खुले में भी हैंगरों पर कपड़े लटका रखे थे। दीवारों पर बड़े बड़े शीशे लगे थे। Mona Chaudhary ने अपने लिए हरे रंग का सूती कमीज सलवार पसंद किया और पहन लिया। जानती हो, Mona Chaudhary बोली, कभी पीताम्बरी मेरे अच्छे अच्छे कपड़े पहना करती थी। आपके कपड़े? हाँ, मेरे कपड़े उसे पूरे आ जाते थे। जब भी उसे मेरा कोई कपड़ा अच्छा लगता वो मांग कर पहन लेती। लेकिन देवी पीताम्बरी के पास तो बहुत से कपड़े हैं, चंपा बोली। ये अब की नहीं तब की बात कर रही हूँ जब पीताम्बरी देवी नहीं थी, साधारण युवती थी और मेरे घर के पास रहती थी। आज मुझे खुशी है कि पीताम्बरी बड़ी शख्सियत बन चुकी है। तभी चंपा बोली, अब आप खाना खाना पसंद करेंगी? अभी नहीं, पहले मैं महल देखूँगी। आइए। इसके बाद चंपा ने Mona Chaudhary को महल दिखाया।
महाजन, जहांगीर और छोटू एक जगह पर खाना खाते दिखे। पहली मंजिल पर सेवक और पीताम्बरी के सहायक रहते थे। Mona Chaudhary ने एक एक रास्ते को ध्यानपूर्वक देखा, जाना। एक घंटे से ज़्यादा वक्त हो गया Mona Chaudhary को महल देखते हुए। वहाँ काम करने वाले लोगों को भी देखा, परंतु वह व्यक्ति न दिखा जो उसे झरोखे से नहाते समय देख रहा था। क्या मैंने सारा महल देख लिया? Mona Chaudhary ने चंपा से पूछा। चंपा कुछ हिचकिचाई। क्या हुआ? महल का सबसे नीचे जमीनी हिस्सा भी है, चंपा धीमे स्वर में बोली। वो आपको नहीं दिखाया गया। क्यों? वहाँ हर किसी का जाना मना है। तो क्या मैं हर किसी में आती हूँ? Mona Chaudhary मुस्कुराई। मैं नहीं जानती, ये बात तो रंगीली ही बता सकेगी। बुलाऊँ उसे? बुला। चंपा गई और कुछ मिनटों में ही रंगीली के साथ वहाँ पहुँची। तुम्हारे लिए कुछ मना नहीं है मिन्नू। आ, मैं तुझे महल के नीचे वाला हिस्सा दिखाती हूँ। वहाँ पर देवी पीताम्बरी के गुप्त काम होते हैं, बहुत ही खास और अहम कार्य, इसलिए वहाँ हर किसी का जाना मना है, परंतु तेरे लिए मना नहीं है। Mona Chaudhary मुस्कुराकर रंगीली को देखती रही। मिन्नू ने खाना खा लिया चंपा? रंगीली ने पूछा। नहीं। ओ, रंगीली बोली, मिन्नू पहले खाना खा, फुर्सत में खाऊंगी, पहले मैं महल की वो खास जगह देखना चाहती हूँ। Mona Chaudhary ने कहा। तेरी मर्जी, आ। Mona Chaudhary रंगीली के साथ आगे बढ़ती वहीं खड़ी चंपा से कह उठी, नील सिंह, जहांगीर और छोटू को मैंने खाना खिला दिया, पूछ लेना उनसे किसी और चीज़ की ज़रूरत हो। चंपा ने सिर हिलाया। रंगीली Mona Chaudhary के साथ दस फीट ऊंचे और पंद्रह फीट चौड़े दरवाजे के पास जा रुकी। एक कमरे में प्रवेश करने पर वो दरवाज़ा सामने आया था। स्याह काला रंग था उस दरवाजे का। सबसे खास बात तो ये थी कि उस दरवाजे पर एक से लेकर बत्तीस तक के अंक चिपके हुए थे। इसके भीतर कोई नहीं जा सकता, अंकों का ज्ञान होना चाहिए भीतर जाने के लिए, रंगीली बोली। अंकों का ज्ञान? Mona Chaudhary ने रंगीली को देखा। हाँ, रंगीली अंकों को देखती कह रही थी। एक से बत्तीस बटनों में से क्रमवार दो बटन दबाने पर यह दरवाज़ा खुलता है और ये क्रम किसी को नहीं मालूम। पीताम्बरी के अलावा मुझे और महातांत्रिक के अलावा अरोमा ही जानता है। अरोमा? ये कौन है? Mona Chaudhary ने पूछा। पीताम्बरी देवी का सहायक है। आविष्कारों के कार्यों में देवी पीताम्बरी के साथ रहता है। हम्म। और देवी पीताम्बरी आवश्यकता के अनुसार बटनों का क्रम कभी भी बदल देती है, रंगीली ने कहा। फिर हाथ आगे बढ़ाकर नौ नंबर के बाद ज़ीरो नंबर का बटन दबा दिया। Mona Chaudhary उसकी हरकतों को देख रही थी। तभी दरवाजे में हल्का सा कंपन हुआ और उसके दोनों पल्ले भीतर की तरफ हल्की सी आवाज़ के साथ खुद ब खुद खुलते चले गए। पल्लों के पार का नज़ारा स्पष्ट नजर आने लगा। आओ मिन्नू। Mona Chaudhary ने रंगीली के साथ भीतर प्रवेश किया और ठिठक गई। ये कुछ बड़ा कमरा था। Mona Chaudhary के चेहरे पर अजीब से भाव आ ठहरे। कमरे का दृश्य बहुत भयानक था। कमज़ोर इंसान ये सब देखता तो जाने क्या हाल होता उसका। छत के पास एक व्यक्ति हवा में उल्टा लटका हुआ था, टांगे ऊपर और सिर नीचे। उसका सिर नारियल की भांति खुला हुआ था और हैरानी की बात थी कि खुली खोपड़ी में से रुक रुक कर एक बूंद नीचे गिर रही थी और वो बूंद नीचे हवा में लटक रहे अन्य व्यक्ति की खुली खोपड़ी में गिर रही थी, जो कि सीधे तौर पर हवा में लटक रहा था और उसकी खोपड़ी भी खुली हुई थी और उसकी एड़ी में से एक एक बूंद फर्श पर पड़े कटोरे में गिर रही थी।
उस कटोरे में दो तरफ़ छोटी छोटी पाइपें लगी थी। कटोरे से निकलकर पाइपों से होता वो खून एक आदमी और एक युवती के मुँह में जा रहा था। वो दोनों पाइपें उनके मुँह में लगी थी। Mona Chaudhary ने अचकचाकर रंगीली को देखा। ये क्या हो रहा है? देवी पीताम्बरी का आविष्कार जीवंत हो रहा है। रंगीली ने मुस्कुराकर Mona Chaudhary को देखा। वो कैसे? देवी पीताम्बरी ने एक ऐसी दवा बनाई है जिसकी बूंद का सौवां हिस्सा भी मुँह से भीतर चला जाए तो वो इंसान अपनी याददाश्त भूल जाता है और धीरे धीरे अपंग होता चला जाता है। रंगीली ने बताया। ओ, लेकिन उस दवा का सेवन जिसे भी कराया जाए, साथ में एक मंत्र भी बुदबुदाना होता है, तभी वो दवा असर करेगी, क्योंकि दवा में ऐसी शक्तियाँ हैं जो उस मंत्र के पढ़ने के पश्चात ही जागृत होती हैं और अपना असर दिखाती हैं। वो मंत्र कैसा है? उस मंत्र के बारे में मैं भी नहीं जानती, लेकिन इतना जानती हूँ कि देवी पीताम्बरी ने वो मंत्र शुद्धि के लिए भेजा हुआ है। शुद्धि के लिए? हाँ, देवी पीताम्बरी ने वो मंत्र ईजाद तो कर लिया, परंतु उसकी शुद्धि करनी भी तो आवश्यक होती है। शुद्धि के लिए कहाँ भेजा है? Mona Chaudhary ने रंगीली को देखा। मंत्रलोक में। मंत्रलोक? Mona Chaudhary के चेहरे पर अजीब से भाव आ ठहरे। ये क्या है? देवी पीताम्बरी की दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है, जिसे मंत्रलोक कहते हैं। वहाँ पर सिर्फ़ मंत्रों को लेकर ही कार्य होते हैं। अशुद्ध मंत्र को शुद्ध किया जाता है, नए मंत्रों का निर्माण होता है, पुराने मंत्रों को नया रूप दिया जाता है। सबसे खास बात तो यह है कि वहाँ महा नाम की माला महामंत्र नाम की माला तैयार की जाती है। महामंत्र नाम की माला? हाँ, ये माला बहुत असाधारण होती है और हर किसी को हासिल नहीं हो सकती। रंगीली ने सिर हिलाते हुए कहा, महामंत्र नाम की माला को जो पहन लेता है उससे डर बहुत दूर भाग जाता है, फिर उसे कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तूने पहनी है वो माला? मेरे नसीब में महामंत्र की माला कहाँ? रंगीली गहरी सांस लेकर कह उठी। वैसे भी मैं तो देवी पीताम्बरी की सेविका भरूं। महामंत्र की माला तो उन्हें पहनने को मिलती है जिन्हें महत्वपूर्ण समझा जाता है, जो असाधारण काम करते हैं, जैसे कि देवी पीताम्बरी, महातांत्रिक, ऐसे और भी हैं। महामंत्री की माला पहनकर उन्हें क्या फ़ायदा होता है? बहुत फ़ायदा होता है। जादू टोने का आविष्कार करते समय कई बार तो जान पर बनाती है। जो जादू टोने, जो जादू टोने कभी किसी की गलती की वजह से आविष्कार करने वालों पर भी वार कर देते हैं। बहुत भयानक वार होता है उनका, जान नहीं बच पाती। महामंत्र की वो माला पहन रखी हो तो आविष्कार के वार से बचा जा सकता है। Mona Chaudhary ने समझने वाले भाव से सिर हिलाया। एक महामंत्र की अंगूठी भी है, उससे क्या होता है? बाएँ हाथ की उंगली में वो पहन लेने से कोई दुश्मन हाथों से वार करके जान नहीं ले सकता। कोई भी तलवार या खंजर से वार करेगा तो अंगूठी पहनने वाले को वो अंगूठी पहले ही चेतावनी दे देगी। फिर तो महामंत्र अंगूठी और माला पीताम्बरी ने भी पहन रखी होगी। क्यों नहीं? पीताम्बरी देवी का जीवन विशेष है सबके लिए। जादू टोने के आविष्कारों को उसने बहुत बढ़ावा दिया है। जानती हो तुम्हारी आज की दुनिया में जितने भी जादू टोनों का इस्तेमाल हो रहा है वो सब पीताम्बरी देवी की ही then है। सच? बिल्कुल सच। परंतु पीताम्बरी देवी ने यहाँ तक पहुँचने के लिए, ये औहदा पाने के लिए बहुत मेहनत की है। महीनों महीनों तक बिना नींद लिए काम करती हैं, खाना पीना सब भूल जाती हैं। एक बार जानती हो मिन्नू क्या हुआ? क्या हुआ? देवी पीताम्बरी ने गला घोटू टोना ईजाद किया। गला घोटू? हाँ, सिर्फ़ मंत्र पढ़ देने से ही सामने वाले को अपना गला घुटने का एहसास होने लगता है। फिर वो सारी ज़िंदगी चैन से नहीं रह पाता। हर पल उसे अपना गला घुटने का ही एहसास होता रहता है।
ओह, बहुत ज़बरदस्त टोना था ये। बेहद कठिनता से पीताम्बरी देवी ने इस टोने का मंत्र तैयार किया और जब अंतिम रूपरेखा तैयार हो रही थी मंत्र की तो वो टोना स्वयं पीताम्बरी देवी पर ही चल गया। रंगीली ने लंबी सांस ली। ओ, वो कैसे? मंत्र पढ़ने के साथ उसका नाम भी लेना होता था, जिस पर गला घोटू टोना करना होता है। ऐसे में गलती से पीताम्बरी देवी के होठों से उसका अपना ही नाम निकल गया और गला घोटू टोने ने उसका ही गला पकड़ लिया। फिर रंगीली की अजीब सी बातों में Mona Chaudhary को दिलचस्पी आने लगी थी। फिर क्या, खुद ही फंस गई पीताम्बरी देवी। बार बार उन्हें अपने गले के घोटे जाने का एहसास हुआ, जैसे कि दम निकला जा रहा हो। ऐसे में उसके होठों से चीखें निकल जाती थी, लेकिन समझ नहीं आया उसे कि क्या करे। सच बात तो ये थी कि पीताम्बरी देवी के पास उस मंत्र का तोड़ नहीं था, जो कि खुद को बचा सकती। ओ, फिर क्या हुआ? सारी नगरी के तांत्रिकों ने कोशिश कर ली, परंतु देवी पीताम्बरी की हालत में सुधार नहीं हुआ। रंगीली आँखें फैलाकर बोली, तब पीताम्बरी देवी ने जैसे तैसे बड़ों को याद किया। बड़ों को? ये कहाँ रहते हैं? आसमान में। वहाँ कौन सी जगह है? है एक, उसका पता मुझे भी नहीं है। रंगीले ने सिर हिलाया। वैसे बड़े नगरी में नहीं आते, लेकिन पीताम्बरी देवी के बुलाने पर बड़ों को आना पड़ा। परंतु बड़ों के आने से पहले ही नगरी के सब लोगों को सुला दिया गया, मंत्रों के प्रभाव से। मुझे भी गहरी नींद आ गई थी। फिर जब सबको होश आया तो पीताम्बरी ठीक हो चुकी थी। बाद में पता चला कि बड़ों ने मंत्र को ही बेकार कर दिया था। उसके बाद पीताम्बरी देवी ने गला घोटू टोने के लिए नया मंत्र तैयार कर लिया था। Mona Chaudhary दिलचस्पी से उसकी बातें सुन रही थी। तुम लोगों की दुनिया तो अजब है। हाँ ये काम ही ऐसा है। पहले तो दुनिया हम सबकी एक ही होती थी, रंगीली ने कहा। ये दुनिया तेरे को अच्छी लगी? Mona Chaudhary ने पूछा। मुझे तो पीताम्बरी देवी के साथ रहना है, वो मुझे शुरू से ही अच्छी लगती थी, अब उसके साथ हूँ। क्या करते हो जादू टोने तैयार करके? तुम जिस दुनिया से आई हो वहाँ पर भेजते हैं, जादू टोने तैयार करके, रंगीली ने बताया। तुम्हारी दुनिया के बड़े बड़े तांत्रिकों से हमारे संबंध हैं, उनसे बातचीत होती रहती है। एक बार तो तुम्हारी दुनिया में बहुत गड़बड़ हो गई। क्या? पीताम्बरी देवी ने फूंकों वाला टोना तैयार करके तुम्हारी दुनिया के दो तांत्रिकों को दिया। उसमें क्या है कि मंत्र मार के तीन बार फूके मार के ग्यारह बार उस व्यक्ति का नाम जपना होता है, जिसके प्रवेश द्वार पर रोक लगानी हो। रोक? हाँ, रंगीली ने सिर हिलाया। रोक। उससे ये होता है कि उस घर का फलना फूलना रुक जाता है। घर वाले धीरे धीरे बर्बाद होते चले जाते हैं और अंत में वो घर खाली उजाड़ पड़ जाता है। ऐसा है वो मंत्र। समझी। उस तांत्रिक ने किसी को यह मंत्र दिया तो उसने वो मंत्र उसी तांत्रिक पर फूंक दिया। वो हमारा खास तांत्रिक था। उसके बहुत शागिर्द थे। उसके यहाँ से हमारे मंत्र बहुत फैलते हैं, परंतु उसके शागिर्द ने उस पर ही मंत्र का इस्तेमाल किया तो वो तांत्रिक ही बर्बाद होने लगा। उसके यहाँ हमारे जादू टोनों की खपत बहुत कम हो गई। देवी पीताम्बरी ने अपनी शक्ति से उसके बारे में पता किया तो मालूम हुआ उसका हाल। उसका धंधा बंद हो चुका था। वो अकेला चारपाई पर पड़ा रोगग्रस्त था। पीताम्बरी ने अपनी विद्या से उसकी परेशानी का कारण जाना। अब उसे ठीक करने के लिए पीताम्बरी देवी का उसे छूना ज़रूरी था। ऐसे में अपने प्यारे तांत्रिक के लिए पीताम्बरी देवी को तुम्हारी दुनिया में उस तांत्रिक के पास जाना पड़ा। उसे छुआ और मंत्र पड़ा, तब जाकर वो ठीक हुआ। पीताम्बरी देवी हर तरह के मंत्रों को ईजाद करती है।
अजीब काम है ये, लेकिन बहुत मेहनत वाला है। क्या तुम खुश हो इस काम से? खुश क्यों नहीं होंगे? कितना अच्छा इज़्ज़त वाला काम है ये। रंगीली ने Mona Chaudhary को देखा। Mona Chaudhary ने कुछ नहीं कहा। आओ मैं तुम्हें आगे दिखाती हूँ। Mona Chaudhary रंगीली के साथ आगे बढ़ गई। उस कमरे को पार करके वो अन्य कमरे में पहुँची। वहाँ का नज़ारा देखते ही Mona Chaudhary के कदम जड़ हो गए। दिल कपा देने वाला नज़ारा था। कमरे में पाँच नरकंकाल थे। पाँचों नरकंकाल इंसानों की तरह टहल रहे थे। आपस में बातें कर रहे थे, मानवीय स्वर में। उन दोनों को भीतर आते पाकर वो एकाएक खामोश होकर उन्हें देखने लगे, जबकि उनकी आँखों की जगह गड्ढे थे। वे जाने कैसे देख रहे थे, कैसे बातें कर रहे थे। ये मर गए थे, मुर्दे हैं। देवी पीताम्बरी इनमें फिर से जीवन डाल रही है। फिर से जीवन? Mona Chaudhary के माथे पर बल पड़े। हाँ मिन्नू, पीताम्बरी के लिए मामूली बातें हैं। इनके जीवन की शक्ति का अंश तो पीताम्बरी के बड़ों के पास ही है। उस अंश में से पीताम्बरी जरा सा अंश ले आई और इनमें जीवन डालने की क्रिया शुरू कर दी। अभी तो कंकालों में ही जीवन डाला था कि उसे जाना पड़ गया, वरना अब तक ये हम जैसे होकर चहलकदमी कर रहे होते। लेकिन इनको जीवित कर, जीवित करने की ज़रूरत क्या है? क्या ये पीताम्बरी देवी के लिए महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं? Mona Chaudhary ने पूछा। महत्वपूर्ण तो मरने के बाद बन गए, रंगीली ने बताया। वो कैसे? मुर्दों को पुनः जीवित कराकर उनसे जो बच्चे पैदा होते हैं वे अच्छे तांत्रिक बनते हैं। ओ, यही वजह है कि पीताम्बरी मुर्दों को ज़िंदा कराकर उनका ब्याह करा देती है, फिर मुर्दों के बच्चे पैदा होते हैं। मुर्दों के बच्चे? Mona Chaudhary ने गहरी सांस ली। क्यों, विश्वास नहीं आ रहा? विश्वास क्यों नहीं आएगा? तभी एक नरकंकाल ने पूछा, ये कौन है रंगीली? मिन्नो है, पीताम्बरी देवी की पुरानी सहेली। तभी तुम इसे यहाँ ले आई हो? हाँ, पीताम्बरी देवी का इससे क्या छुपा है? दूसरा नरकंकाल क्या उठा, देवी पीताम्बरी कब आएँगी? हम उसकी प्रतीक्षा में बेचैन हो रहे हैं। देवी कभी भी लौट सकती हैं, रंगीली ने जवाब दिया। महातांत्रिक को भेज दो, तीसरा नरकंकाल बोला, वो हमें पूर्ण मनुष्य बना देगा। जो काम देवी ने शुरू किया है वो देवी ही करेगी, रंगीली ने कहा और Mona Chaudhary को लेकर तीसरे कमरे में पहुँची। तीसरे कमरे का दृश्य बहुत विभत्स था। एक चबूतरे पर गला काटने के लिए बड़ा सा फरसा पड़ा था। उसका एक बार ही गर्दन अलग कर देने की क्षमता रखता था। फरसा खून में डूबा हुआ था। चबूतरे पर ही एक गर्दन पड़ी थी। धड़ चबूतरे से नीचे गिरा हुआ था। आसपास और नीचे बिखरा खून सूख चुका था। दीवारों पर कई सिर और धड़ लटक रहे थे। उनमें कई औरतें थीं तो कई मर्द। कई पलों तक Mona Chaudhary की नज़रें इधर उधर घूमती रहीं। ये सब क्या है? देवी पीताम्बरी नया आविष्कार करने की चेष्टा कर रही है। क्या आविष्कार? Mona Chaudhary के होठों से निकला। इस तरह गर्दन काट कर? यहाँ ऐसे ही तो होते हैं आविष्कार। रंगीली ने मुस्कुराकर Mona Chaudhary को देखा। Mona Chaudhary ने सवालिया नज़रों से रंगीली पर निगाह डाली। मर्द को औरत का चेहरा और औरत को मर्द का चेहरा लगाकर रंगीली बोली, ये कैसा आविष्कार हुआ? मैं नहीं जानती, परंतु देवी पीताम्बरी ऐसे ही कर रही है, रंगीली ने कहा। वो ये देखना चाहती है कि मर्द को औरत का सिर लग जाए और औरत को मर्द का सिर लग जाए तो शरीर में क्या बदलाव आता है।
ऐसे कैसे? सिर एक के दूसरे पर लग सकते हैं? क्यों नहीं लग सकते? यह असंभव है। देवी पीताम्बरी के लिए कुछ भी असंभव नहीं मिन्नो। वो मुर्दों में जान डाल देती है, उसके लिए भला क्या कठिन होगा? सफल हो गई वो, एक का सिर दूसरे पर लगाने में? अभी नहीं, किंतु प्रयोग जारी है। हर बार कुछ कमी रह जाती है। पहले ज़्यादा कमियाँ थीं, अब एक दो बाकी हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि कुछ ही दिनों में वो कमियाँ भी दूर हो जाएँगी, रंगीली ने कहा। तुम बहुत कुछ जानती हो, Mona Chaudhary बोली। क्यों नहीं जानूँगी? मैं अक्सर देवी पीताम्बरी के साथ ही हर काम में रहती हूँ, सब देखती रहती हूँ। तूने नहीं सीखा जादू टोने का काम? पीताम्बरी नहीं सिखाती, रंगीली ने मुँह बनाया। क्यों? कहती है तू महल की देख रेख कर, अगर तेरे को विद्या आ गई तो तू मेरे से दूर हो जाएगी, रंगीली ने कहा। सच बात तो यह है कि मैं पीताम्बरी के करीब ही रहना चाहती हूँ, दूर नहीं होना चाहती। Mona Chaudhary मुस्कुराई। यहाँ बहुत कुछ है जो तुम्हें हैरान कर देगा मिन्नू। मुझे यकीन है कि तुम सही कह रही हो। आओ मैं तुम्हें पीताम्बरी का किताब घर दिखाऊँ। एकाएक रंगीली बोली, किताब घर? हाँ वही तो खजाना है पीताम्बरी देवी का। रंगीली Mona Chaudhary को लिए सामने नजर रही पाँच फीट की गैलरी में बढ़ गई। वहाँ रोशनी का भरपूर प्रबंध था। वो रोशनी कहाँ से आ रही थी ये पता न लग रहा था। ज़रूरत के मुताबिक कहीं सफ़ेद, कहीं पीली रोशनी फैली हुई थी। कभी लगता जैसे दीवारों से रोशनी फूट रही हो। उस गैलरी के कोने में बने कमरे में रंगीली Mona Chaudhary के साथ पहुँची। उस कमरे में पुराने ज़माने की ढेर सारी किताबें रखी हुई थी। लकड़ी की बड़ी बड़ी शेल्फों में वो सब किताबें रखी हुई थी। सारे कमरे का यही हाल था। कमरे के बीचों बीच बड़ा सा गोल टेबल और दो कुर्सियाँ रखी थी। दो किताबें टेबल पर खुली पड़ी थी जैसे पढ़ते पढ़ते छोड़कर उठना पड़ा हो। ये क्या है? Mona Chaudhary बोली। कैसी किताबें हैं ये? ये जादू टोनों से वास्ता रखती हैं। इनमें असाधारण मंत्रों का उल्लेख है। तो इन्हीं किताबों से सीखती है पीताम्बरी की कैसे काम करना है, Mona Chaudhary बोली। देवी पीताम्बरी ने अपनी विद्या से सब सीख रखा है, परंतु कभी कभार सहायता के लिए इन किताबों को भी पढ़ना पड़ता है, रंगीली ने समझाने वाले ढंग से कहा। किसने लिखी हैं ये किताबें? Mona Chaudhary ने पूछा। इन किताबों में तांत्रिकों के प्रयोगों की दास्तान है कि किसने क्या प्रयोग किया, उससे कैसे मंत्रों और कौन सी दवा का इस्तेमाल किया और उसके बाद नतीजा क्या निकला, रंगीली ने बताया। समझी। Mona Chaudhary ने गहरी सांस ली। ऐसे में देवी पीताम्बरी इन किताबों को पढ़कर तय करती है कि उसे कैसे प्रयोग करना है, इस वक्त किस आविष्कार की ज़रूरत है। नगरी के तांत्रिकों ने कई आविष्कार कर रखे हैं, उनको अंतिम रूप देगी वो। मतलब कि पीताम्बरी जादू टोनों पर ही काम करती है। क्यों नहीं करेगी? उसका तो बहुत बड़ा रुतबा है, जादू टोनों की मल्लिका है वो। Mona Chaudhary कुछ नहीं बोली। जादू टोनों की नगरी की मालकिन है वो। ये सब नहीं करेगी तो उसका रुतबा समाप्त हो जाएगा। बड़े उसकी सारी विद्या छीन लेंगे, वो मामूली इंसान बनकर रह जाएगी। पीताम्बरी देवी हमेशा ही ये काम करेगी, ये सब करना उसे अच्छा लगता है। Mona Chaudhary की निगाह उस कमरे में दौड़ रही थी। अचानक ही उसने टेबल पर पड़ी किताब की तरफ हाथ बढ़ाया। रुक जाओ मिन्नू, रंगीली बोली। Mona Chaudhary ठिठकी रंगीली को देखा। तुम किसी चीज़ को ना छुओ तो अच्छा है। क्यों? तुम्हारे इन किताबों को छूने से जाने क्या असर हो, मुझे समझ नहीं है। कुछ बुरा हो गया तो ठीक नहीं होगा।
Mona Chaudhary ने अपना हाथ वापस किया। रंगीली कुछ कहने लगी कि मोना चौधरी कह उठी, अब खा खा, अब खाना खा लेना बेहतर होगा। अभी से? अभी तो बहुत कुछ है देखने को, तुम हैरान हो जाओगी कि वो फिर देखूँगी। तुम्हारी मर्ज़ी मिन्नू, फिर देख लेंगे, आप वापस चलते हैं। दोनों वहाँ से बाहर निकली। नंबरों वाला दरवाज़ा रंगीली ने बंद कर दिया। यहाँ आकर तेरे को अजीब सा लग रहा होगा मिन्नू, रंगीली बोली। हाँ ये सब बातें हटके जो हैं, सामान्य दुनिया के लोग तो इन सब बातों से डरते हैं। तेरे को डर तो नहीं लगा? नहीं, मोना चौधरी का सर शांत था। उसे पीताम्बरी के किसी काम में दिलचस्पी नहीं थी। वो तो सिर्फ़ इतना जानती थी कि पीताम्बरी उसकी सहेली और पीताम्बरी भी उसे सहेली का दर्जा बखूबी दे रही थी, जबकि स्वयं वो यहाँ मौजूद नहीं थी। मैं जानती हूँ कि तू हिम्मत वाली है, रंगीली उसके जवाब में कह उठी। दोनों ऊपर पहुँचे तो चंपा मिल गई। चंपा, मिन्नू को खाना खिला। ठीक है, आइए मिन्नू जी। नील सिंह, जहांगीर और छोटू ने भी खाना खा लिया। जी हाँ नील सिंह हुस्ना के साथ नगरी की तरफ़ गए हैं, चंपा बोली। वो क्यों? कह रहे थे नगरी देखनी है। ठीक है, देखने दो। तुम मिन्नू को खाना खिला, कहकर रंगीली आगे बढ़ गई। मोना चौधरी की निगाह हर तरफ़ घूम रही थी, जैसे वो हर चीज़ की पहचान कर लेना चाहती हो। रंगीली जहांगीर और छोटू के कमरे के बाहर पहुँची। गौरी और नाजिया उसके कमरे के बाहर खड़ी थी। क्या कर रहे हैं दोनों? रंगीली ने पूछा। खाने के बाद आराम कर रहे हैं। रंगीली आगे बढ़ी और उस कमरे का दरवाज़ा खोलकर भीतर झांका। जहांगीर कमर पर हाथ रखे टहल रहा था। रंगीली को देखते ही उसका मुँह खुल गया। आइए आइए रंगीली जी, मैं आपका ही इंतज़ार कर रहा था। जहांगीर मुस्कुरा कर कह उठा, मेरा इंतज़ार? रंगीली भीतर आ गई। हाँ तुम बहुत खूबसूरत हो। तुम्हारा चेहरा मेरी आँखों में बस गया है। सच, पूरे बाईस की हूँ मैं। मेरे को एक बार सपना आया था कि यहाँ पर बाईस बरस की रंगीली रहती है। उसके बाद तो मैं यहाँ आने की तैयारी करने लगा। अच्छा कसम से, तब मेरा ब्याह होने वाला था। फिर मैंने ब्याह भी नहीं किया। क्यों? सपने में तुम्हें देखने के बाद उसी वक्त ही तय कर लिया था कि तुमसे ही ब्याह करूँगा। मेरे से पूछे बिना तय कर लिया। प्यार में इंसान इतना पागल हो जाता है कि दूसरे से पूछने की ज़रूरत ही महसूस नहीं होती। रंगीली खिलखिला उठी। तो तुम मेरे प्यार में पागल हो चुके हो। बहुत बड़ा दीवाना। आगे पीछे बस मुझे तुम ही दिखती हो। सुनो, यहाँ शादी कराने का क्या प्रबंध है? बहुत तांत्रिक हैं जो शादी तांत्रिक शादी कराते हैं? जहांगीर अचकचाया। हाँ तुम हैरान क्यों हुए? मैं तो ये सोचकर हैरान हूँ कि तुम जैसी हसीन कैसे तांत्रिकों में रह पाती है? कैसे लोग हैं यहाँ के जो तांत्रिकों में रहना बुरा होता है क्या? ये तो बुरे लोग होते हैं, हँसी रंगीली। तांत्रिक तो हमारे खास पूजनीय लोग होते हैं, रंगीली हँसी रोकते हुए बोली। देवी पीताम्बरी तो जादू टोनों की मल्लिका है। जादू टोने? बहुत बुरी बात है। फिर तो हमारी शादी नहीं हो सकती, क्योंकि हमारे विचार नहीं मिलते। विचारों की तुम फ़िक्र मत करो, वो मिल जाएँगे। मैं भी तांत्रिकों को पसंद करने लगूँगा। पीताम्बरी से बात कर लेना शादी के लिए।
लेकिन मैं तो तुमसे शादी करना चाहता हूँ, पीताम्बरी से नहीं। हमारी शादी तभी होगी जब पीताम्बरी इजाज़त देगी। ओ, समझा। वो हाँ कर देगी तो तुम मुझसे शादी कर लोगी? ज़रूर। मैं तो महातांत्रिक से कहूँगी कि वो हमारी शादी करवाए। उसके मंत्र बहुत अच्छे होते हैं। जहांगीर ने समझने वाले भाव में सिर हिलाया। तो तुम्हारे यहाँ तांत्रिक शादी कराते हैं? हाँ पाँच साल दुल्हन को अपनी पत्नी की तरह रखता है, जो तांत्रिक शादी कराता है। क्या? जहांगीर का मुँह खुला। पाँच साल तुम्हें वो रखेगा? हमारा ब्याह कराएगा, अपने मंत्र का इस्तेमाल करेगा तो वो भी कुछ लेगा। ओ, जहांगीर बड़बड़ाया। क्या हुआ? पाँच सालों में तो मैं मर जाऊँगा। कैसी बातें करते हो? मेरा विश्वास करो तुम ज़िंदा रहोगे। देवी पीताम्बरी से कहकर तुम्हें जीवित करा लूँगी, अगर तुम मर गए तो। लेकिन तुम ज़िंदा ही रहोगे। मैं तब दो या तीन बच्चे घर लेकर आऊँगी। बच्चे दो तीन किसके? जहांगीर का चेहरा देखने के लायक था। मेरे, जो महातांत्रिक ने पैदा किए होंगे। वही, ज़रा सोचो मैं महातांत्रिक जैसे विद्वान व्यक्ति के बच्चे मिल जाएँगे, बड़े होकर वो भी महातांत्रिक बनेंगे। तो तो मैं क्या करूँगा? करना क्या है? मेरे साथ मिलकर बच्चों को पालना? ये ये, इसे शादी कहेंगे? क्यों नहीं? जहांगीर का चेहरा लटका नज़र आने लगा। अब क्या हो गया? मुझे नहीं करनी शादी, जहांगीर बोला। शादी के बिना ही कुछ होता है तो देख ले। मेरे यहाँ शादी के बिना कुछ नहीं होता। रंगीली हाथ हिलाकर कह उठी। बाहर गौरी खड़ी है, वो तेरी सेवा। गौरी की नहीं, मैं तेरी बात कर रहा हूँ। मुझे छोटू पसंद है। क्या? जहांगीर का मुँह खुला रह गया। तेरे को छोटू पसंद है? हाँ उसकी उम्र भी तुमसे कम है। तो वो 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 तो दो शादियाँ कर चुका है, जहांगीर हड़बड़ा कर बोला। वो तो बेकार है। फिर तो और भी अच्छी बात है कि दो शादियाँ कर चुका है, रंगीली मुस्कुराई। अच्छी बात है? जहांगीर के होठों से निकला। पढ़े लिखे कोई नौकरी पर रखा जाता है, अनपढ़ को नहीं। फिर तो मैं उससे ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ। शादी नहीं की तो क्या हुआ? मैं उसके पास डिग्री है कि उसने शादी कर रखी है। तुम्हारी मुँह ज़बानी पढ़ाई को कौन पूछता है? रंगीली ने मुस्कुरा कर कहा, पलट कर बाहर निकल गई। जहांगीर हक्का बक्का खड़ा रह गया। रंगीली छोटू के पास पहुँची। छोटू लेटा आराम कर रहा था, वह तुरंत उठ बैठा। आइए रंगीली जी, वह हाथ जोड़कर उठा। रंगीली ने उसे सिर से पाँव तक देखा। ऐसे क्या देख रही हैं आप? छोटू हड़बड़ाया। जहांगीर मुझसे शादी करने को कह रहा था। उसका क्या है? वो तो हर जगह मुँह खोल देता है। छोटू मुँह बनाकर बोला। लेकिन मुझे तुम पसंद हो। मैं? छोटू सक पकाया। हाँ आऊँ क्या? क्या आऊँ? रात को फुर्सत के क्षणों में हाजिर हो जाऊँ? छोटू शर्म से सिर तक पाँव तक भर उठा। हाय बेबे, मर जावा इसकी अदा पे। रंगीली लंबी सांस के साथ क्या उठी? बोल आऊँ? पूछती क्या आ जाना, दरवाज़ा खोला मिलेगा। छोटू हिम्मत करके क्या उठा? तेरे बुलावे पर भी मर जावा। जहांगीर छोटू के पास पहुँचा। जहांगीर का मुँह लटका हुआ था। छोटू ने जहांगीर को देखा और मनी मन मुस्कुराया। चेहरे पर कोई भाव ना आने दिया। छोटू, वो कुर्सी पर बैठता हुआ गहरी सांस लेकर बोला हाँ तू ठीक कहता था कि हमें एक ही कमरे में रहना चाहिए। अकेले में मन नहीं लगता। लेकिन मेरा मन बढ़िया लग रहा है। छोटू मुस्कुराया, मजाक ना कर, सच में मेरा मन नहीं लग रहा, एक ही कमरे में रहेंगे, लेकिन मुझे अब अकेला रहना है।
ऐसा मत, तू इसलिए अकेला कह अकेला रह रहा था कि रंगीली तेरे पास आएगी। जहांगीर मुँह लटकाकर उसे देखने लगा और रंगीली ने तेरे पास आने से मना कर दिया। तेरे को कैसे पता? जहांगीर चौंका। रंगीली ने बताया भी। ओ तो वो तेरे पास आई थी? हाँ। और क्या बोली? सुनकर तेरे को अच्छा नहीं लगेगा। कह दे, सह लूँगा। रात को वो मेरे पास आएगी। रंगीली आएगी? जहांगीर मचल उठा। हाँ वो मुझे पसंद करती है। जहांगीर ने देखा और नाराज़गी भरे भाव से उठकर बाहर निकल गया। जहांगीर के दरवाजे के बाहर गौरी मौजूद थी। भीतर आना। जहांगीर ने उसे लिया, कमरे में आया। तुम्हारा नाम बहुत अच्छा है गौरी, जहांगीर मुस्कुराया। तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। ये मेरी खुशकिस्मती है। कहिए, क्या सेवा करूँ आपकी? वो मेरा दोस्त है ना छोटू, उसे भी तुम बहुत अच्छी लगती हो। वो दीवाना हो गया तुम्हारा। सच, वो खुश हो गई। वो चाहता है तुम रात को उसके पास जाओ। ठीक है, मैं ऐसा ही करूँगी। भूल मत जाना, नहीं भूलूँगी। जहांगीर का इशारा पाकर गौरी बाहर चली गई। रंगीली जब छोटू के पास जाएगी, आएगी तो गौरी को उसकी बाहों में देखेगी, फिर मेरा काम बन जाएगा। रंगीली को मेरे पास आना ही होगा। जहांगीर जहांगीर जहरीले स्वर में बुदबुदा उठा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं गुड्डी के अगले भाग में, अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।